हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा जो टेस्ट चैप्टर होने वाला है वो है electrician हस्त औजार, जो कि चैप्टर नंबर आपका दूसरा है। electrician जो बुक है उसमें से दूसरा नंबर चैप्टर आपके लिए हम लेके आने वाले हैं। तो आप लोग ध्यान से इस चैप्टर को पढ़ते चलिए और बहुत ही अच्छे से इसको समझेंगे ताकि आगे फ्यूचर में हमको कोई दिक्कत ना हो और इससे जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएं वो हम ईजिली सॉल्व कर पाएँ। तो बारी बारी से इसको जानना शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करें। पहला देखिए, आपको पढ़ना है electrician हस्त औजार के बारे में। इस चैप्टर में आप पढ़ रहे हैं तो ध्यान से समझते और सुनते चलिएगा आप लोग, ठीक है। आगे देखिए, देखिए दोस्तों, ये बहुत ही मज़ेदार यहाँ पे आपका टॉपिक है, तो इसे आसानी से आप समझते चलिएगा, मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में। तो चलिए शुरू करें। तो चलिए देखते चलिए आप लोग, मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में, कैसे आएगा वो हम बताते चलेंगे। देखिए पहला क्या कह रहा है, आप ध्यान से इस देखिए, ये पूरा ट्रेड थ्योरी है, तो इसे धीरे धीरे और एक दिन में एक एक चैप्टर हम लोग कंप्लीट करते चलेंगे। पिछला वीडियो में हमने आपके लिए एक चैप्टर कंप्लीट कर रखा है, जिसमें आपको हमने ऑक्यूपेशनल सेफ्टी से रिलेटेड पहला चैप्टर कौन सा हम लिया थे, हमने लिया था, तो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हमने लिया था। तो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी आपका ख़त्म हो चुका है। आज आपको पढ़ना है क्या, आज आपको पढ़ना है electrician के लिए हस्त औजार कौन सा यूज में आता है उसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। ध्यान से समझते चलिए। पहला क्वेश्चन आपके क्वेश्चन नहीं है ये, आप लोग समझते चलिए। देखिए, कामगार की कार्यकुशलता केवल उसके ज्ञान पर ही नहीं निर्भर करती, अपितु उसके द्वारा किए जाने वाले औजारों की, यानी कि औजारों तथा उसकी देखभाल पर भी निर्भर करती है। आप कैसे काम करते हैं ये मायने नहीं रखता, लेकिन आप औजारों को कैसे रखते हैं, उसकी देखभाल कैसे करते हैं, ये बहुत मायने रखती है, ठीक है। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ, क्वेश्चन नहीं, अगला टॉपिक है electrician द्वारा उसके उपयोग किए जाने वाले सामान्य औजार कौन से हैं। तो यहाँ पे ध्यान से समझते चलेंगे कौन कौन से वो औजार हैं। देखिए पहला है pliers. Pliers क्या होता है, यह दो जो है टांगों का जोड़ा होता है जो एक पीवर से जुड़ा हुआ रहता है। इसके प्रत्येक टांगों पर एक लंबा हैंडल व एक छोटा जौ होता है। यह कई प्रकार के होते हैं, कैसे होते हैं ध्यान से देखते चलिए। आगे हम इसका फिगर भी आपको दिखाएंगे, pliers कैसे होते हैं, कॉम्बिनेशन pliers कैसे होते हैं, सब बताएंगे आपको, ठीक है। ध्यान से देखिए, यहाँ है कॉम्बिनेशन pliers के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना है। कॉम्बिनेशन pliers क्या है, यह तारों को काटने, उसका इंसुलेशन उतारने तथा मोड़ने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि जो आप घर में पीवीसी वाला जो वायर मोटा वाला देखे होइएगा, यूज में लाए होइएगा, उसके कवर को उतारने के लिए, तारों को काटने के लिए कॉम्बिनेशन pliers का यूज करते हैं आप लोग, ठीक है। ये आप एक इस तरीके से फिगर भी दिया गया है, उसके द्वारा पिलास एक तरीके से देहाती भाषा में कहा जाता है। तो देखिए अगला पॉइंट है कि इस pliers में कई काम लिए जाते हैं इस pliers से, इसलिए इसे कॉम्बिनेशन pliers कहा जाता है। यानी कॉम्बाइंड रूप से इसे बहुत से काम में लिया जाता है, इसलिए कॉम्बिनेशन pliers. इसका जो आकार होता है, आकार भी आप लोग याद रखिएगा, 140 mm से 250 mm होता है। यह स्टील का बना होता है, ये याद रखने वाली बात है, चूँकि इससे क्वेश्चन बनता है, इसलिए याद रखिएगा इसको, ठीक है दोस्त। आगे देखिए, अगला है यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज़ है कॉम्बिनेशन प्लायर में आपको। देखिए यहाँ आपको आ, क्या दिख रहा है, पिलांस दिख रहा है, इसको पिलांस नाम जानते हैं ना। यहाँ ये देखिए वायर को काट रहा है। इस पिलांस के कौन कौन से भाग होते हैं, देखिए पहला होता है पाइप ग्रिप होता है, दूसरा फ्लैट ग्रिप होता है, तीसरा साइड कटर होता है, चौथा ज्वाइंट कटर होता है। ज्वाइंट कटर जो इस यहाँ पे होता है, जो यहाँ पे दिख रहा है ना, यहाँ पे ज्वाइंट कटर है, और ये जो साइड कटर है यहाँ पे है ना, ये साइड कटर है, और ये बीच वाला जो खाँचा बना हुआ रहता है वो फ्लैट कटर है, और ऊपर वाला जो है पाइप ग्रिप होता है, ठीक है। और यहाँ से देखिए तार को काट रहे हैं कि नहीं काट रहा है, ये कट सॉफ्ट वायर होता है, ठीक है ना, कट सॉफ्ट वायर, इससे हम तार काट सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से आगे हम लोग पढ़ते हैं फ्लैज नोज प्लायर क्या होता है। देखिए इसमें बेसिकली इस चैप्टर में आपको electrician में जो भी हस्त औजार जो यूज किए जाते हैं उसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक है यहाँ पे आपके सामने फ्लैज नोट प्लायर क्या होता है, समझिए ध्यान से। यहाँ पे आपको समझना है यह बिजली के कार्यों में उपयोग होने, यह बिजली के कार्यों में उपयोग होने वाले ज़रूरी औजार होते हैं, ठीक है। क्या होता है, यह बिजली के कामों में उपयोग होने वाले ज़रूरी औजार होता है। अगला, इसका प्रयोग जो होता है तारों को पकड़ने तथा खींचने के लिए करते हैं। क्लियर बात, सही बात है। जो इसका जो साइज होता है सौ एम एम से दो सौ एम एम होता है। कितना होता है, सौ एम एम से आपका दो सौ एम एम होता है। क्लियर, आगे देखते हैं। अगला देखिए ये कुछ इस तरीके का आपको दिख रहा है ना, ये फिगर देखिए, ये फिगर दिख रहा है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे राउंड नोज यहाँ पे है, यहाँ पे हिंग है, यहाँ पे इंसुलेटेड हैंडल होता है। इंसुलेटेड हैंडल इसलिए दिया जाता है ताकि आप विद्युत वाला काम कर रहे हैं ना, उसमें कोई भी आपको वायर खींचना, वायर का मतलब पकड़ के कुछ खींचना रहेगा तो आप ये कर सकते हैं, ठीक है। आगे चले, आगे देखिए राउंड नोज प्लायर क्या होता है। तो राउंड नोज प्लायर क्या होता है, देखिए ध्यान से। राउंड नोज प्लायर जो होता है, इस प्लायर का जो मुख्य गोल और लंबा जो भाग होता है, मतलब मुख्य जो होता है गोल और लंबा होता है। कुछ इस तरीके का आपको फिगर भी हम दिखाएंगे। इसका जो है मुख्य, इसका जो है प्लायर का मुंह जो होता है गोल तथा लंबा होता है। इसका प्रयोग जो होता है तारों को गोल करने तथा नट आदि को पकड़ने में इसका प्रयोग आप लोग करते हैं, ठीक है। और इसका जो साइज होता है 120 से 200 एम एम होता है। कितना होता है इसका साइज, 120 से 200 एम एम। देखिए इसका जो उपयोग होता है जेवर बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग आप लोग कहाँ करते हैं, जेवर बनाने में करते हैं। इसके द्वारा टर्मिनल से जुड़े दो छोटे भागों को पकड़ने के लिए भी इसका यूज आप करते हैं, ठीक है। तो ये सारे यूज आप यहाँ पे करते हैं। इसका फिगर देख लीजिए, कुछ फिगर इस तरीके का फिगर है। इसको हम लोग नोज राउंड प्लायर कहेंगे। क्या कहेंगे इसे, राउंड नोज प्लायर कहेंगे इसे, ठीक है। यहाँ पे देखिए राउंड कहने का मतलब क्या है, गोल है। क्या है, गोल है। राउंड कहने का मतलब क्या है, गोल है आपका, ठीक है। दिख रहा है ना आपको, इसका जो मुंह यहाँ पे काट के दिखाया गया है ये गोल दिखाया गया है, ठीक है। आगे देखिए आगे चले, फिगर तो आप लोग देख लिए होइएगा, फिगर भी देखते चलिएगा साथ ही साथ, तभी ये जाके आपको समझ में आएगा। अब देखिए विकर्ण कटर प्लायर पहले से भी जानते हैं, केवल नाम आपको इसका नहीं पता है। देखिए विकर्ण कटर प्लायर कैसा होता है, तो ध्यान से देखिए, विकर्ण कटर प्लायर में आपका ये जो आगे वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ठीक है, ये वाला जो ये कट करता है, दोनों जो है एकदम शार्प होता है, ये काटता है, काटने का काम करता है, ठीक है, काटने का क्या करता है, काम करता है। आगे देखिए इसका प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, तो इसका जो है इसे हम लोग साइड कटिंग प्लायर भी कहते हैं। इसका प्रयोग कम व्यास वाले, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं हम लोग, इसका प्रयोग कम व्यास वाले तार व केबल को काटने के लिए आप लोग करते हैं। केबल वाला तार आपके गांव में भी, आपके शहर में भी देखने को मिल जाता है। इसकी मदद से केबल, अ, केबल एवं कॉर्क के इंसुलेटेड आवरण को भी हटाते हैं, तो इंसुलेशन जो होता है उसको भी हटाने में इसका काम किया जाता है। अब देखिए इसकी, अ, लंबाई जो होती है एक सौ एम एम से एक सौ पच्चीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी व दो सौ एम एम होती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये जो आपका फिगर है ये याद रखिएगा, इसे हम क्या कहेंगे, विकर्ण कटर प्लायर कहेंगे, ठीक है। अब देखिए एंड कटिंग प्लायर क्या है, देखिए ये सब एक तरीके से पिलांस का ही भाग है। एंड कटिंग प्लायर, विकर्ण कटर कटर प्लायर जो है, विकर्ण कटर प्लायर, प्लायर का क्या होता है, मतलब लंबाई तो एक सौ बीस से दो सौ के तक होती है, ठीक है ना, याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन पूछता है आपसे। आगे देखिए एंड कटर प्लायर है यहाँ पे। अब देखिए एंड कटर प्लायर यहाँ पे देखिए काटने का काम करेगा, यहाँ दोनों इसका नुकीला भाग निकला रहता है दोनों साइड में, जब आप इसे और इसे दबाते हैं तो ये क्या करता है, काटता है, ये आगे का दब जाता है और किसी भी ऑब्जेक्ट को बीच में अगर डाल देते हैं तो फट से कट जाएगा, चूँकि ये नुकीला होता है, ठीक है। और इसकी लंबाई भी देख लीजिए, इसकी लंबाई क्या हो जाएगा, इसकी लंबाई आपकी यहाँ पे, इसकी लंबाई क्या हो जाएगी, इसकी लंबाई एक सौ तीस, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, दो सौ, दो सौ दस, दो सौ चालीस एम एम होती है, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एक बार कमेंट करते चलिए। आपके लिए ही हम ये ट्रेड थ्योरी की क्लास शुरू किए हैं, तो आप लोग चैनल पर नए हैं तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में शेयर भी कर लीजिए जो electrician की तैयारी कर रहे हैं। चूँकि electrician का कोई भी यूट्यूब पे क्लास नहीं है, इसलिए हम आपके लिए free of cost complete class लेके आए हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, लॉन्ग नोज प्लायर क्या होता है, तो इससे जो है ना सीधे या वक्र जौ के रूप में उपयोग, उपयोग करते हैं। इसका प्रयोग जो है विशेष रूप से छोटे भागों को सीमित परिक्षेत्र में पकड़ने के लिए किया जाता है। देखिए कुछ इस तरीके का फिगर दिख रहा है आपको, इस तरीके का कितना आ, मतलब लॉन्ग नोज है, नो, नाक की तरह दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ये आपकी नाक की तरह दिख रहा है, नोज टाइप की ये दिख रही है, ठीक है। और इसका जो लंबाई होता है क्या होता है, तो इसकी लंबाई होती है एक सौ अस्सी, दो सौ चालीस, दो सौ बीस आपकी एम एम में होती है, ठीक है। जो भी आप लंबाई लीजिएगा वो एम एम में लीजिएगा, electrician में जो भी लंबाई मापी जाती है वो एम एम मिलीमीटर में मापी जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं, स्क्रू ड्राइवर और पेचकस। इस पेचकस जानते हैं जो आप टेस्टर भी यूज किए होइएगा, स्क्रू ड्राइवर जो खोलने वोलने में यूज किए होइएगा। स्क्रू ड्राइवर तो हमको लगता है हर घर में आपको स्क्रू ड्राइवर मिल जाएगा, जिसे पेचकस कहते हैं, पिलास, पिलास और स्क्रू ड्राइवर हर घर में मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए स्क्रू ड्राइवर जो होता है कसने व खोलने का काम किया जाता है, जो कि स्क्रू को खोलता है और कसता है, इसलिए इसका नाम स्क्रू ड्राइवर रखा गया है, जिसे हम लोग पेचकस के नाम से जानते हैं। इसके ऊपरी भाग में लकड़ी या प्लास्टिक आदि का हैंडल लगा रहता है, लकड़ी का लगा दीजिए या प्लास्टिक का, चूँकि विद्युत का भी काम करना रहता है इसलिए, और हाथ की सेफ्टी के लिए भी लगाया जाता है। यह एक सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, दो सौ एम एम, अढ़ाई सौ एम एम और तीन सौ एम एम की लंबाई के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब बताइए सौ एम एम तक की लंबाई की स्क्रू ड्राइवर को कनेक्टर स्क्रू ड्राइवर कहते हैं। जो सौ एम एम यानी सबसे छोटी लंबाई की स्क्रू ड्राइवर होगी उसे हम कनेक्टर कहेंगे। यह कार्बन स्टील का बना होता है तथा आगे के टिप की हार्ड व टैपर होता है। आगे का टिप कैसा होता है? हार्ड होता है और वो क्या होता है? टैपर होता है, ठीक है। आगे देखिए यह कई प्रकार के होते हैं, सही बात है। कौन कौन से प्रकार के हैं देखिए ध्यान से, कौन कौन से प्रकार के हैं। पहला, यह कई प्रकार के होते हैं। पहला फ्लैट स्क्रू ड्राइवर जिसके बारे में पढ़ेंगे आगे, रैचेट स्क्रू ड्राइवर वो भी पढ़ेंगे आगे, carpenter screwdriver, Phillips screwdriver, offset screwdriver, ये पांच प्रकार के स्क्रू ड्राइवर है जिसके बारे में आपको पढ़ना है। देखिए कुछ इस तरीके का स्क्रू ड्राइवर आप देखे भी होइएगा, स्क्रू ड्राइवर जिसे हम लोग पेचकस के नाम से जानते हैं, ये स्क्रू ड्राइवर है, ठीक है। ये कुछ इस तरीके का आपका आपका हैंडल इसमें होता है, ये ब्लेंड इसको कहते हैं, ठीक है, इसको सैंक कहते हैं, इसको हैंडल कहते हैं, ठीक है। ये कुछ आ, मतलब विभिन्न प्रकार के इसके नोज दिए गए रहते हैं। सामान्यतः पाँच सेंटीमीटर से तीस सेंटीमीटर सौक सैक लंबाई के पेचकस का ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। कितना से कितना? पाँच से तीस सेंटीमीटर के सैक लंबाई के पेचकस का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए विद्युत मैकेनिक्स के लिए आठ सेंटीमीटर तथा दस सेंटीमीटर के सैक के फ्लैट टिप वाले पेचकस का प्रयोग किया जाता है। जो electrician होते हैं उसके लिए कितना का सैक लंबाई के फ्लैट टिप पेचकस का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए तीसरा हथौड़े के बारे में पढ़ते हैं। पेचकस के बारे में पढ़ लिए, पिलास के बारे में पढ़ लिए, जिसे राउंड नोज प्लायर या एक मतलब विकर्ण नोज प्लायर, बहुत प्रकार के जो पढ़े हैं तीन चार प्रकार के, उसके बारे में भी पढ़ लिए। अब हम पेचकस के बारे में पढ़ लिए, अब हथौड़े के बारे में पढ़ते हैं। हथौड़ा, HAMMER, जिसको हथौड़ा भी मोटा मोटी सबके घर में होता ही होगा। यह किसी वस्तु या मेटल को ठोकने, पीटने या कूटने आदि के काम में लाया जाता है, सही बात है। यह वर्कशॉप में बहुत अधिक आवश्यक है, सही बात है। ठोकने, पीटने, किसी को कूटने के लिए भी आप हथौड़े का उपयोग करते हैं। इसकी पहचान और इसके भार और पैन के आकार से की जाती है, मतलब इसकी पहचान इसके भार से और इसके पैन की जो आकार होती है उससे की जाती है। हथौड़े दो तरीके के होते हैं। कौन कौन तरीके के? पावर हथौड़ा हथौड़ा होता है या पावर HAMMER होता है या हैंड HAMMER होता है। HAMMER जो होता है उसको इंग्लिश में, मतलब हथौड़े का इंग्लिश नाम HAMMER है, ठीक है। अब देखिए पावर HAMMER क्या करता है, ध्यान से सुनिए। पावर HAMMER देखिए, पावर HAMMER जो है बड़े जॉब को फोर्ज करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इनमें मैन पावर कम खर्च होती है और बड़े बड़े जॉब जल्दी से फोर्ज हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए हैंड HAMMER जो होता है किलो को ठोकने, प्लास्टर प्लास्टर तोड़ने व रिवीटिंग करने के काम में आता है, मतलब छोटा छोटा काम में आता है किलो को ठोकने के लिए। और बड़ा वाला जो होता है पावर हैमर, वो मतलब पावर हैमर कम खर्च होता है, मैन पावर कम उसमें खर्च होता है, और बड़े बड़े जॉब यानी बड़े बड़े मोटे मोटे स्टील के रॉड उड सबको तोड़ फाड़ देता है। इसके लिए इन्हें जो है निम्न भागों में बांटा गया है। पहले पैन, फेज, इसका जो भाग है वो बताया गया है pan, face, eye hole, handle, head, wedge, chuck और नॉक। यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, इसलिए आप इसे अच्छे से ध्यान में रखिएगा, आप समझ लीजिएगा एक बार तो क्लियर रहेगा, ठीक है। चूँकि बार बार पढ़ाई तो आप करिएगा नहीं, इसलिए एक बार पढ़ लीजिए ताकि समझ में आए। देखिए यहाँ पे देखिए ध्यान से कौन भाग क्या है, तो यहाँ देखिए ये जो है ये पोल है, क्या है ये पोल है, क्या है ये, ये पोल है, ठीक है। देखिए समझिए ध्यान से, यहाँ पे कह क्या रहा है, यहाँ पे आपका कह रहा है कि बॉल पेन हैमर। यहाँ पे देखिए ये हो गया बॉल पेन, जो आपका देखिए जो आप गोलका हथौड़ी देखते हैं ना, गोलका जो हथौड़ी होता है उसका जो गोलका भाग होता है जिससे ठोका जाता है उसको छोटका को बॉल पेन, उसको पोल कहते हैं, ठीक है। और जो नीचे वाला जो गोल होता है उसको बॉल पेन कहते हैं। जो गोलका एकदम अंडा की अथी की तरह होता है, रिंग की तरह होगा, उसे हम क्या कहेंगे गोल। और जो बीच वाला भाग होता है उसे चिक गाल कहते हैं, ठीक है, चिक कहते हैं, क्या कहते हैं, चिक कहते हैं। और जो ये इस साइड से जो डंटा घुसल है और ये वाला जो है इसको नेक कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, गर्दन कहते हैं। और इसको तो हैंडल कहते हैं, जानवे करते हैं। और जिस पे जिससे ठोकाता है उसको स्ट्रे इसको क्या कहते हैं, स्टीयरिंग, स्टीयरिंग फेस कहते हैं, उसको स्टीयरिंग फेस कहते हैं। और जो गुलका वाला का आगे वाला भाग होता है उसे बॉल पेन कहेंगे, ठीक है। और जो बीच वाला छेद होता है उसे हम लोग आई होल कहते हैं, क्या कहते हैं, आई होल कहते हैं। तो ये देखिए इस फिगर में आपको क्लियर समझ में आ रहा है, इस फिगर को देख लीजिए आप, इस फिगर में आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा, ठीक है। इस फिगर को ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे आपको क्लियर समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसमें भी आपको समझ में आ जाएगा, यहाँ पे आई, यहाँ पे कौन सा आई होल कौन सा होता है, वेज कौन सा होता है, समझ में आ रहा है। अब देखिए इसका जो मुख होता है चपटा एवं ऊपर की भाग जो होती है गेंद के समान गोल होती है, ठीक है। और यह जो होता है जीरो दशमलव एक एक के जी से लेकर के जीरो दशमलव नौ एक के जी के भार के बनाया जाता है। इससे ज़्यादा भारी बनेगा तो चलेगा तो, लेकिन वो आपके आ, मतलब ज़्यादा कष्टदायक हो जाएगा, आपको ज़्यादा कष्ट करना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, मतलब अगला टॉपिक है क्रॉस पेन हैमर। देखिए इसमें हम हैमर के प्रकार पढ़ रहे हैं ना, तो यहाँ पे देखिए अगला है क्रॉस पेन हैमर कैसा होता है, तो इसको हम लोग क्रॉस कहते हैं, जो क्रॉस की तरह दिखेगा उसे हम लोग क्रॉस कहेंगे। और आई होल तो जानवे करते हैं, वेजेज जानवे करते हैं, बीच वाले छेद को वेजेज कहेंगे या आई होल कहेंगे। और नेक किसको कहेंगे, गर्दन, इसको चिक इसको कहेंगे, चीक चीक ऊपर वाले को, बीच वाले को मतलब इस साइड वाले को गाल कहेंगे, चिक कहेंगे, ठीक है। फेस किसे कहेंगे, जिससे ठोकाएगा उसे हम फेस कहेंगे। और हैंडल तो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है दोस्त। तो देखिए आगे देखते हैं, इसका जो मुख होता है चपटा एवं पिन हत्थे की अक्ष के लंबवत दिशा यानी कि क्रॉस बना हुआ रहता है। इसका आकार कितना होता है, यानी इसका जो आकार जीरो दशमलव दो दो से जीरो दशमलव नौ एक के एच तक रखा जाता है। इसका आकार कहाँ से रखा जाता है, यहाँ तक जीरो दशमलव दो दो से जीरो दशमलव नौ एक तक रखा जाता है। ठीक है दोस्त, आगे चले अगला देखिए स्ट्रीट पेन हैमर। अब स्ट्रीट पेन हैमर क्या होता है, तो इसके पिन की लंबाई हत्थे के अक्ष के समानांतर होती है एवं पिन ऊपर की तरह किनारे पर टेपर होकर चपटी हुई रहती है। ठीक है, देखिए इसके कुछ यहाँ पे फिगर दिए हुए हैं। इसका शीर्ष की चौड़ाई देखिए क्या क्या है। इसके शीर्ष की जो चौड़ाई है मुख के व्यास के समान होती है। यह देखिए इसकी जो शीर्ष की चौड़ाई होगी इसके मुख के व्यास के क्या होगी, समान होगी। इसका साइज जीरो दशमलव एक एक से जीरो दशमलव नौ के जी तक रहता है। इस हैमर का प्रयोग धातु को पीटकर फैलाने हेतु इसका किया जाता है, धातु को पीटकर फैलाने हेतु। ये देखिए फ्लैटन हैमर है। तो केवल आपको हैमर के बारे में मोटा मोटी आइडिया रखना है, ज़्यादा इसके डिटेल में नहीं जाना है, चूँकि ज़्यादा डिटेल में पूछता भी नहीं है, केवल पूछ देगा कौन सा हैमर है, खाली नाम याद रखिएगा। वजन कभी कभी पूछता है, धोखा से पूछ देगा, किस्मत खराब होगा तब वजन पूछेगा, तो वजन के बारे में भी जान जाइए। फ्लैटन हैमर आप नोट्स कैसे बनाइएगा, नोट्स बनाइएगा ऐसे जैसे फ्लैटन हैमर लिख लीजिएगा, उसका वजन लिख लीजिएगा और उसका मतलब क्या लिख लीजिएगा, फिगर थोड़ा सा बना लीजिएगा। बस यही तीन चार काम आपको करना है, बस वही करते जाना है। फ्लैटन हैमर यहाँ पे देख लीजिए, कुछ इस तरीके का फ्लैटन हैमर होगा। आप जम्बूर हथौड़ा देखिए, जम्बूर हथौड़ा जो कि एक तरीके से कील निकालने में मदद करता है उसे जम्बूर हथौड़ा कहते हैं। ये सब इसके डिफाइन किए गए हैं। तो एक बार हम एक हथौड़ा में कर दिए हैं तो बार बार करने की जरूरत तो नहीं है। इसे ग्रिप कहेंगे, हैंडल कहेंगे, इसको जो चिक यानी कि गाल कहेंगे, जो इस साइड वाला रहता है उसे गाल कहेंगे, और इसको क्या कहेंगे, निक, इसको निक कहेंगे। इस गर्दन में यहाँ मतलब इस हथौड़े में यहाँ पे निक है और यहाँ पे बॉल पेन इसको कहते हैं, आई होल इसको कहेंगे या वेजेज कहेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप जानते हैं, इसलिए बार बार हथौड़े का हम ये चीज़ बताएंगे नहीं, चूँकि आपको एक ही बार बता दिए। अब देखिए सैल्डेज हथौड़ा कैसा होता है, तो दोनों तरफ से देख रहे हैं पीटने वाला होता है। इसका वजन दो केजी से दस केजी तक होता है। ये वजन जो है ना, वजन में भारी होते हैं। इसका प्रयोग धातु को फोर्ज करने में किया जाता है, धातु को पीटने उटने में किया जाता है। ये विद्युतीय कार्य के लिए किया जाता है। ज़्यादातर बॉल पेन हैमर का यूज विद्युत में करते हैं, इसका पेन, इसका आप यूज नहीं करते हैं। सैलेज हैमर का यूज आप किस में करते हैं, लोहे को चौड़ा करना, चपटे करने में किया जाता है। इसका जो लंबाई होता है ढाई सौ मिलीमीटर से साढ़े तीन सौ मिलीमीटर होता है। या कास्ट आयरन या हाई स्टील कार्बन का बना होता है। इसके अंदर जो है, इसके अंदर अंडाकार छिद्र होता है, जिसके कारण इसे पकड़ने के लिए लकड़ी या हैंडल का, का उपयोग करते हैं। ठीक है, अब देखिए मैलेट क्या होता है, तो आप आपके घर में एक चीज़ होगा, क्या होगा, तो आपके घर में ट्रंक होगा, तो ट्रंक को पीट पीट कर जो ट्रंक का शेप दिया जाता है वो मैलेट से दिया, दिया जाता है, इस हथौड़े से दिया जाता है, मैलेट से दिया जाता है। तो इस तरीके का हैमर आपके घर में होगा, जरूर होगा। ठीक, सॉरी, घर में हैमर नहीं होगा, मतलब ट्रंक होगा, इसका बनाया हुआ ट्रंक होगा। तो इसमें क्या क्या पार्ट है तो वो सब भी हम बता दिए हैं। लकड़ी द्वारा बने हैमर को मैलेट कहते हैं। मैलेट किसे कहेंगे, लकड़ी से बना हैमर जो होगा उसे मैलेट कहेंगे। इसका प्रयोग ज़्यादातर प्रयोग धात्विक की चादर, जैसे आपकी जो चादर बनाई जाती है एल्युमिनियम की, ये सब की चादर को पीट करके आपका स्टील की, सॉरी स्टील की जो चादर बनाई जाती है उसमें पीट पीट करके उसका आकार में, या शीशम या शीशम जो है शीशम लकड़ी का जो सबसे मजबूत होता है, शीशम का, इमली का, सगौन आदि कठोर आ, मतलब लकड़ी का प्रयोग किया जाता है इसमें। अब नायलॉन हैमर कैसा होता है, तो ये कृत्रिम हैमर है एक तरीके से, इसमें नायलॉन लगा दिया जाता है और बीच में जो है लोहे से फोल्ड करके पकड़ लिया जाता है, इसी को हम लोग नायलॉन हैमर कहेंगे, ठीक है। ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। अब देखिए क्लो हैमर का फिगर देख लीजिए, फिगर भी हम आपको दिखाते चलते हैं। ये आपका क्लो हैमर का फिगर हो गया, ठीक है। ये आपका किसका फिगर हो गया, तो क्लो हैमर का ये फिगर हो गया, क्लियर। उसके बाद देखिए आपका सैलेड वेजेज का फिगर भी यहाँ पे दिया हुआ है, इस तरीके से दिया हुआ है। ये हैवी ड्यूटी के लिए है, मोस्ट पॉपुलर ये होता है जिसमें दो काम एक साथ हो जाते हैं, एक तो पीटने का, एक कील उखाड़ने का काम हो जाता है। ये आपका क्रॉस साइड पेन हैमर हो गया, ये आपका फ्रेमिंग हैमर हो गया, और ये आपका क्लब हैमर हो गया। तो ये सारे आपको विशेष ध्यान रखने। अब देखिए चौथा है आड़ी पढ़ते हैं। आड़ी क्या होता है, आड़ी देखे होइएगा, घर में कुछ भी लकड़ी उकड़ी का सामान काटा जाता था तो आड़ी का यूज किया जाता था। हम भी अपने आड़ी से बहुत काटे हुए हैं, आप भी काटे हुएगा। अब देखिए टेक्सन सॉ क्या होता है, आड़ी के बारे में समझिए। आड़ी का ही एक पार्ट टेक्सन सॉ होता है। टेक्सन सॉ क्या करता है, ये लकड़ी को काटने में यूज करता है। देखिए टेक्सन सॉ कुछ इस तरीके का रहेगा। इसमें जो जो केसिंग होता है, कैपिंग होता है, वुडन जो है बोर्ड या राउंड ब्लॉक सीधे काटते हैं, क्योंकि इसके ऊपरी सिरे में एक पत्ती लगा हुआ रहता है जो कि ब्लेड को मुड़ने नहीं देता है। देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके का दिया हुआ रहता है, ऊपर के एक लोहे का ब्लेड ऊपर से यहाँ दिख रहा होगा, दिया रहता है। ये पतला होता है, ये मोटा होता है, ये पकड़ ले रहता है ताकि ये मुड़े ना, टूटे ना, मुड़ेगा तो टूट जाएगा। इसका साइज कितना, 200 से 300 मिलीमीटर होता है। देखिए इसमें इसको हैंडल कहेंगे, सही बात है। इसको स्क्रू रिप्ट कहेंगे, जो कि ये तीनों आपको पकड़े हुआ है, मतलब दोनों को पकड़े हुआ है। इसको ब्रास कहेंगे, ठीक है ना, इसको ब्रास कहेंगे। स्टिफ स्टिफिंग रिब कहेंगे इसे, स्टिफिंग जो पकड़े हुआ है रिब कहेंगे इसे। दांत कहेंगे, दांत तो जानी जानबे करते हैं, दांत जो कटता है, स्टील ब्लेड का ये बना होता है, ठीक है। किसका बना होता है, स्टील ब्लेड का। आगे देखिए टेरन सॉ जिसे कहेंगे इस आरी को। आगे देखिए हेक्सा सॉ, हेक्सा सॉ को हम लोग कारपेंटर, हेक्सा सॉ का इस्तेमाल कौन करता है, कारपेंटर करता है। यह लकड़ी के काटने में काट, यह लकड़ी को काटने में काम में आता है। इसका जो साइज होता है 200 सौ एम एम से 300 एम एम होता है। इसका जो ब्लेड आगे से कम और हैंडल की तरफ अधिक चौड़ा रहता है। देखिए इसके भागों को यहाँ पे डिफाइन किया गया है, ठीक है। एक बार आप भी इसे डिफाइन कर लीजिए ध्यान से, केवल एक बार देख लीजिएगा तो इसका भाग आपको पता चल जाएगा, ठीक है। केवल आप लोग इसे ध्यान से देख लीजिए क्या क्या है इसमें, हैंडल कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे नीब इसको कहेंगे, इसको इचिंग कहेंगे, इस ये बैक हो गया, इसको सौ नट कहेंगे, जो नट से ये पकड़ा हुआ रहता है। ये हैंडल जो है, जो यहाँ पे ब्लैक कलर का ये हैंडल दिख रहा है, ऊपर हॉर्न दिख रहा है आपको, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तो ये सारी चीज़ें हैं। सौ प्लेट कौन हो गया, टोई कॉर्नर वाले को टोई कहते हैं, सौ तीथ किसे कहेंगे, ठीक है, मेडल मेडलिन किसे कहेंगे, टूथ साइज शेप इसे कहेंगे, इसे हील कहेंगे, जो कॉर्नर वाला इसको हील, इसको टो कहेंगे, और इसको क्या कहेंगे, लोअर हॉर्न कहेंगे। जो ये देखिए हॉर्न सिंग की तरह निकला हुआ है तो लोअर हॉर्न, बीच वाले को ग्रिप कहेंगे, अपर हॉर्न लोअर हॉर्न, ये दोनों ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। इस, इसको हम लोग हेक्सा सो कहते हैं। अब की होल क्या होता है, तो की होल देखिए बड़ी अजीब ये की होल है, मतलब छोटे जगहों पर काटने के लिए की होल का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? की होल का प्रयोग छोटे जगह पर काटने के लिए किया जाता है। यह सनमाइका टॉप बोर्डो में ड्रिल करने के लिए किया जाता है या छेद करने के लिए आवश्यकता अनुसार आयताकार आकृति देने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका साइज ब्लेड की चौड़ाई के लंबाई, चौड़ाई और लंबाई से लिया जाता है, जैसे चार मिलीमीटर चौड़ा दो सौ मिलीमीटर लंबा, चार गुने दो सौ ये किया जाता है। चार मिलीमीटर चौड़ा कर दीजिए और दो सौ मिलीमीटर लंबा कर दीजिए, इसे हम लोग की होल कहते हैं। की मतलब क्या, चाबी के आकार का, जिसे की होल मतलब कि छेद में घुसाते हैं चाबी को ना, तो उसी तरीके से छेद काटने के लिए किसका आप लोग की होल का यूज करते हैं, की होल सौ का। अब देखिए हेक्सा सौ का यूज कहाँ कहाँ करते हैं, तो यह लोहे की चीज़ों जैसे conductor, pipe, G I P, G I P pipe एवं धातु की चादर आदि को काटने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। हम भी काटे हुए इससे, जब मेरा घर बन रहा था उस समय हम इसका यूज खूब किए थे, खूब काटे थे, फेन फेन चू जाता है, ठीक है ना, काटने में। इसका जो है अब तो ग्राइंडर आ गया, ग्राइंडर से पकड़िए, ऑन कीजिए और काटिए, फटाक से कट जाएगा। इसका साइज अढ़ाई सौ एम एम से तीन सौ एम एम होता है। इसके मुख्य भाग फ्रेम होते हैं, ब्लेड होते हैं, हैंडल होते हैं, फ्लाइंट नट होता है, टेंशन स्लाइडिंग होता है या प्रॉग या पिन होता है। ध्यान से देखिए, हेक्सा सौ दो प्रकार के होते हैं, फिक्स्ड हेक्सा फ्रेम और एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम, दो प्रकार के होता है। एक तो फिक्स्ड होता है, एक एडजस्टेबल होता है। देखिए फिक्स्ड वाला कुछ इस तरीके से होगा। अब तो जो इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट आने आ रहे हैं इस सबको रिप्लेस कर दिए हैं। देखिए फिक्स जो आपका ये है, फिक्स हेक्स, हेक्सा सौ इसे कहेंगे। इसमें ब्लेड जो होता है दोनों तरीके से फिक्स हो जाता है, इसमें ना आगे जाएगा ना पीछे जाएगा। और दूसरा क्या होता है, एडजस्टेबल। एडजस्टेबल का मतलब होता है एडजस्ट किया जाता है उसमें। इसमें क्या क्या कौन कौन भाग होता है, देखिए कुछ इस तरीके से भाग भी इसके दिए हुए हैं, तो भाग भी एक बार ध्यान से देख लीजिए। ये एडजस्टेबल है, ये फ्रेम हो गया, ये विंग नट हो गया जो नट इसको कस के टाइट करेगा, इस ये ब्लेड हो गया, ये ग्राइंडिंग स्क्रू हो गया जो स्क्रू इसे टाइट करता है, ये वेरिएबल स्क्रू, यहाँ पे भी वेरिएबल स्क्रू होता है, इसको हैंडल आप जानते हैं, मतलब सब कुछ आप जानते हैं। इतना तो मोटा मोटी बच्चा बच्चा जानता है यार, आप लोग नहीं जानते हैं तो आपकी इसमें हमारी क्या गलती है, आप नहीं जानते हैं। हेक्सा सौ में ब्लेड जो होता है, देखिए ध्यान से, हेक्सा सौ में ब्लेड हाई कार्बन स्टील या टंगस्टन स्टील या हाई स्पीड स्टील का बना हुआ रहता है, जिसे हाई व टैपर किया हुआ होता है। ब्लेड की लंबाई उसमें दोनों तरफ से के छिद्रों से मापी जाती है। ब्लेड को पिन में फंसाकर विंग नट की सहायता से कस दिया जाता है। अब देखिए पोकर क्या है, यह एक नोकदार औजार होता है। इसके दोनों भाग क्या होते हैं, चपटे होते हैं। इसकी लकड़ी की केसिंग में स्क्रू स्क्रू के लिए जगह बनाने के काम आता है। जैसे इसका साइज़ देखिए डेढ़ सौ एम एम का होता है। देखिए इस तरीके का हेक्सा होगा, ठीक है। छेद करने वाला यहाँ पे वुड हैंडल लगा हुआ है, यहाँ पे स्ट्रिप लगा हुआ है, शार्प स्ट्रिप लगा हुआ है जो कि अंदर घुस जाता है और डेढ़ सौ एम एम का होता है। ये लकड़ी की केसिंग में स्क्रू करने के लिए यानी कि छेद करने के लिए किया जाता है। इसे सुब्बो कहा जाता है, सुब्बो या ब्राइडल का भी कहते हैं, सुब्बो या क्या कहते हैं, ब्राइडल। अब हम लोग तो सातवां पॉइंट पढ़ रहे हैं जिमलेट। जिमलेट क्या होता है, तो ये छेद करने वाला होता है, नट उट कसने के लिए या लकड़ी की वस्तुओं में छेद करने के लिए इसका उपयोग करता है। इसका भी मतलब कि कौन सा अब ले लिया है, इसको भी अब इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक जिमलेट के रूप में अब वो ले लिया है। इस सब का उपयोग अब कौन करता है इतना मेहनत का काम, अब भाई विद्युत है वो करे। यह लकड़ी की वस्तुओं में छेद करने में काम आता है। यह अलग अलग लंबाई के व्यास के बनाए जाते हैं, तीन एम एम से छः एम एम साइज के बनाए जाते हैं, ठीक है। कितना से कितना बनाएगा, तीन से छः एम एम बनाया जाएगा। देखिए इसके कुछ कुछ पॉइंट हैं जो कि आपको ध्यान रखने चाहिए। देखिए इसको टैंक कहेंगे, इसको सैंक कहेंगे, इसको ट्विस्ट कहेंगे, जो गोला वाला रहता है उसको ट्विस्ट कहेंगे, इसको स्प्योर कहेंगे, जो ये वाला काटता है ना भाग उसे स्प्योर कहेंगे, ये कटिंग लीव होता है, इसको फीड स्क्रू कहेंगे। तो ये सब जिमलेट के प्रकार हैं, इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला ड्रिल मशीन। ड्रिल क्या करता है, छेद करता है। यह लकड़ी के बीट की सहायता से छेद करने में काम होता है। यह छः से बारह एम एम के साइज में मिलती है। इसे पोर्टेबल हैंड ड्रिल मशीन कहते हैं। यह कई प्रकार के होते हैं। पहला हैंड ड्रिल मशीन, दूसरा बैसेट ब्रेस्ट ड्रिल मशीन, तीसरा रे, रेचेर रैचेर ब्रेस ड्रिल मशीन और चौथा न्यूमेटिक्स ड्रिल मशीन। कुछ इस तरीके का होगा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, कुछ इस तरीके का इसे मेन हैंडल कहेंगे। ये जो नचते रहता है उसको आइडियल गियर कहते हैं, गियर के नाम से याद रखिएगा। ये जो इसका फ्रेम है, ये जो आपका है टर, टर्निंग आपका बैंडल हो गया, ये पिनि, पिनियन हो गया जो ये ये नचाते रहता है, ये भी पिनियन है, ये भी पिनियन है, ये आइडियल गियर हो गया, ठीक है ना। और आगे जो है आपका ड्राइव व्हील हो गया, ये ड्राइव व्हील है, और ये आपका साइड हैंडल है, ये आपका साइड हैंडल जो ये पकड़ने वाला रहता है, एक ऊपर वाला पकड़िए, ये वाला पकड़िए, एक ये वाला पकड़ लीजिए। उसके बाद चेक करने, इसको चौक कहते हैं, इसको कहती क्या कहते हैं, कथी कहते हैं, देखिए इसको जेस्वे कहते हैं, ठीक है, इसको ड्रिल बिट कहते हैं, ये जो लगा हुआ है इसको ड्रिल बिट कहते हैं। ये सारे इसके, और पिनियन जो यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये पॉइंट है जो कि आप याद रखते भी हैं। कभी कभी आपको फिगर दे करके पूछ देगा कि बताइए आइडियल गियर कहाँ पे है, पिनियन कहाँ पे है, ड्रिल बिट किसे कहेंगे, तो पूछता है electrician में, यही सब तो पूछता है। अब आगे चलते हैं इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन, बता दिए ना, अब इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन इस सबका जगह ले रहा है। यह लकड़ी तथा धातु में ड्रिल बिट ड्रिल बिट द्वारा छिद्र करने में काम आती है। इसे बिजली से चलाया जाता है, इस इसलिए इसे इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन इसे कहते हैं। इसकी स्पीड काफ़ी अधिक होने के कारण जल्दी और आसानी से छिद्र किया जा सकता है। इसका साइज जो है ड्रिल चक्र से लिया जाता है। यह दो प्रकार का होता है, लाइट ड्यूटी और हैवी ड्यूटी का होता है। लाइट ड्यूटी मतलब छोटे काम के लिए, हैवी ड्यूटी जो कि भारी भरकम काम के लिए यूज में लाया जाता है। देखिए कुछ इस तरीके का ये ड्रिल मशीन मेरे पास भी है, एक ड्रिल मशीन, कुछ इस तरीके का ड्रिल मशीन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
इसमें आपका ऑन ऑफ करने वाला ये बटन ऑन ऑफ करने वाला होता है, ये बटन जो होता है ऑन ऑफ करने वाला होता है, ये फॉरवर्ड रिवर्स करने वाला भी होता है। यहाँ पे एक बटन होता है फॉरवर्ड रिवर्स करने वाला, उसको टिप दीजिएगा तो पीछे भी चलेगा और आगे भी घूमेगा। और ये गैप होता है, ठीक है, ये वायर लगा हुआ है, इसको चक कहते हैं, इसको ड्रिल बिट कहेंगे, इसे क्या कहेंगे, टंग सेलेक्शन जो रिंग होता है उसको यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये सारे आपको याद करने पड़ेंगे। आगे देखिए इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन हो गया। अब देखिए फिक्स्ड ड्रिल मशीन क्या होता है, जो फिक्स्ड होता है। इस प्रकार की मशीन एक स्थान पर स्थिर होती है और वह कई प्रकार की होती है, ठीक है। अब आगे देखिए बेंच ड्रिल मशीन, ये देखिए कई प्रकार की है, bench drill machine, pillar type drill machine, radial type drill machine, gang drill machine, column type drill machine. ये सारे ड्रिल मशीन के प्रकार है। ये सब आप याद भी कर लीजिएगा ताकि क्वेश्चन बनेगा यहाँ से। यहाँ से कम से कम हम डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको लेंगे, एक सौ चालीस पचास क्वेश्चन इस चैप्टर से आपको कराएंगे। फॉर्मर चीजल क्या होता है, तो यह लकड़ी की झिर्री और उससे खुरचने में काम आती है। इसका जो साइज होता है उसके ब्लेड की चौड़ाई से मिलाया जाता है। यह तीन मिलीमीटर से अड़तीस मिलीमीटर तक के साइज इसका होता है। अधिकतर इलेक्ट्रिक कार्य के लिए पंद्रह से बीस मिलीमीटर के आपके फर्मा चीजल का प्रयोग किया जाता है। यह कार्बन स्टील या कास्ट आयरन का बना होता है। इसका प्रयोग धातुओं को छीलने के लिए एवं काटने के लिए किया जाता है। ये आपका चीजल है जो कि लोहार जो है इसका यूज करता है, जिसमें हैंडल देख लीजिए, हेड देख लीजिए और एज ब्लेड देख लीजिए और बेवल्स देख लीजिए, कटिंग एज देख लीजिए, शोल्डर देख लीजिए, फेरुअल देख लीजिए। ये सारे चीजल है जो कि आप लोहार के देखे होइएगा, जो कि कुछ कुछ बनाते रहते हैं, इससे काट काट के बनाते रहते हैं। आगे देखिए कोल्ड चीजल क्या होता है, तो यह कंकड़ी और पत्थर की दीवार में छेद करने में काम आता है। यह जो है अलग अलग साइजों का होता है। इसका जो साइज आपको दिया हुआ है अठारह एम एम गुने दो सौ एम एम और पच्चीस एम एम या दो सौ एम एम, यानी दो साइज का इसमें होता है। यह हाई कार्बन स्टील का जितने भी आपको इक्विपमेंट अभी देखने को मिल रहे हैं ये आपको हाई कार्बन स्टील के ही देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए इसकी जो हिस्से में लगभग काटने वाले हिस्से में 25 एम एम से 35 एम एम लंबाई तक की विधि द्वारा कठोर किया जाता है। यह भिन्न भिन्न प्रकार से उपलब्ध होता है। देखिए इस तरीके का हर प्रत्येक साइज का ये अवेलेबल है। आगे देखिए हॉट चीजल। हॉट चीजल क्या कहलाता है, एक तो कोल्ड चीजल है ये आपका जो कि दीवार में छेद करने में काम आता है। अब हॉट चीजल देखिए इसका उपयोग जो है आमतौर पर गर्म लोहे की छड़, पत्ती इत्यादि काटने के लिए, जो हॉट चीजल होगा वो हॉट मतलब गर्म लोहे हुए को काटने के लिए उपयोग करेगा, और जो कोल्ड वाला होगा वो पत्थर दीवार उवाल तोड़ने में, दीवार उवाल में छेद करने में काम आएगा। इसका उपयोग आमतौर पर तो सुन ही लिए कि किस में किया जाता है, दीवार उवाल में छेद करने के लिए, जिसमें हैंडल लगा होता है या लोहे का ग्रिपिंग हैंडल बनाया जाता है। धातु को काटते समय इसके पॉइंट को बार बार पानी से डालकर ठंडा करते रहते हैं, क्योंकि अगर इसे ठंडा नहीं करेंगे तो ये भी गर्म हो जाएगा, लचीला हो जाएगा। इसे इसमें गर्म धातु को काटते हैं, इससे क्या करते हैं, गर्म धातु को, इसका साइज कितना होता है तो सौ एम एम होता है। इसे टेम्पर करने की आवश्यकता नहीं होती है। काम के अनुसार यह चीजल निम्नलिखित मतलब निम्न में से मतलब निम्नलिखित प्रकार की होती है। पहला flat chisel, cross cut chisel, half round nose chisel, diamond point chisel और साइड कट चीजल और वेब चीजल। ये छः प्रकार के होते हैं। अब देखिए रेती के बारे में, रेती भी आपके घर में मोटा मोटी में सबके घर में होगा। यह उच्च कार्बन स्टील की बनी होती है तथा हैंडल वाली जगह को छोड़कर बाकी जो है हाई एवं टेम्पर किया गया रहता है, हार्ड एवं टेम्पर किया गया रहता है। देखिए कुछ इस तरीके का रहता है। इसमें ऐसा फिगर बार बार आपसे पूछ देता है कि बताइए ये वाला जो छेद है इसको क्या कहेंगे। क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इसलिए इसे ध्यान से देख लीजिए। इसे पॉइंट कहेंगे, फेज कहेंगे, हील कहेंगे, टंग कहेंगे। ये आपकी लेंथ हो गई, ये भी आपकी अमेरिकन लेंथ पूरा मापता है और स्विस लेंथ मात्र यहीं तक मापता है, ठीक है। और इसमें हैंडल लगा हुआ रहता है, यही पूछ देता है आपसे कि बताइए कि कौन सा आपका यहाँ पे सही है, ठीक है। अब बताइए रेती और एवं उनके प्रकार के अनुसार उसे पांच भागों में बांटा गया। देखिए पांच प्रकार की रेती है। पहला फ्लैट रेती कुछ इस तरीके से रहेगा, इसकी लंबाई दो बाई तीन भाग समानांतर तथा एक बाई तीन भाग जो होता है लंबाई में पॉइंट तक टेम्पर रहता है। इसकी लंबाई के अनुसार अलग अलग साइजों में इसे मिलता है। इसके दोनों जो है फेस और कोने कटे हुए रहते हैं, यानी दोनों फेस से आप रेती से घस सकते हैं, मतलब दोनों फेस और कोने भी कट कटे हुए रहते हैं। इसकी मोटाई पाँच गुने का अंतर रहता है इसकी मोटाई एवं चौड़ाई में। आगे यह जो है पंद्रह से चालीस एम एम की लंबाई से प्राप्त होती है। वर्कशॉप में इसका अधिक प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब देखिए स्क्वायर रेती क्या होता है, स्क्वायर रेती ध्यान से केवल देखते चलिए। अनुप्रस्थ जो होता है स्क्वायर, मतलब कि स्क्वायर वर्ग के आकार का होता है। अनुप्रस्थ काट वर्गाकार होती है। जहाँ फ्लैट रेती काम नहीं आती वहाँ देखिए हर काम में सब रेती एक काम नहीं आता है, जिस काम में जिस रेती का उपयोग होगा वही अपने आवश्यकता के अनुसार रेती को बनाया गया। देखिए राउंड रेती रेती जो है ये गोलाकार रेती होती है। यह गोल छेदों को खोलने व गोल करने में इसका इसको जो है फाइल करने में काम आता है। इसकी लंबाई का दो बटा तीन भाग समानांतर और बाकी भाग जो है टेम्पर रहता है। इस यह भी अनुप्रस्थ काट इसका कितना होता, कैसा होता है, वर्गाकार होता है, वृत्ताकार होता है। हाफ राउंड रेती जिस इसका जो है ना आधा भाग जो होता है गोल होता है और एक भाग चपटा होता है, ठीक है। फिगर में क्लियर दिख रहा होगा आपको। इसका आप पूरा भाग तेल गोल नहीं होता है, मतलब आधा भाग होता है, बल्कि आधा भाग गोल होता है, आधा भाग चपटा होता है। जैसे कि मैंने बताया यह अर्ध व्यास बनाने में बहुत मतलब कि उपयोगी होता है। अब देखिए ट्रायंगुलर रेती क्या होता है, ट्रायंगुलर रेती तो यह नब्बे डिग्री से कम वाले कोनों में काम में ली जाती है। ट्रायंगुलर इस यह जो है टेनन सौ व हेक्सा की पत्तियों को तेज करने के लिए, जो टेनन सौ आप आड़ी देखें ना, उसकी पत्तियों को तेज करने के लिए ये 90 डिग्री वाला ये पूछता है ट्रायंगुलर रेती, तो याद रखिएगा ट्रायंगुलर रेती का यूज किया जाता है। इसका साइज जो है डेढ़ सौ, दो सौ, अढ़ाई सौ व तीन सौ, साढ़े तीन सौ एम एम से में उपलब्ध है। अधिकतर इलेक्ट्रिकल ब्रॉन्ज में अढ़ाई सौ M M half round file को उपयोग किया जाता है। दांतों के कट के आधार पर रेती को पांच भागों में बांटा गया है। पहला सिंगल कट रेती, दूसरा डबल कट रेती, तीसरा राफ्ट कट रेती, चौथा कर्ड कट, कट रेती और पांचवा जो है स्पाइरल कट रेती।
ठीक है, आगे देखिए स्टैंडर्ड वायर गेज क्या होता है, ध्यान से सुनते चलिएगा, आपका क्लियर होते चलेगा। ठीक है, ये कंप्लीट थ्योरी है, इसलिए आप ध्यान से सुनते चलिए। देखिए स्टैंडर्ड वायर गेज क्या है, तो स्टैंडर्ड इसमें हम लिख नहीं रहे हैं इसलिए आप ध्यान से केवल सुनते चलिए। स्टैंडर्ड वायर गेज क्या होता है, यह पच्चीस एम एम मोटी गोल पत्ती वाली होती है जिसके चारों तरफ जो है कई भिन्न आकार के छेदों में के कट लगे होते हैं। इसके ऊपर जो है नंबर लिखे हुए होते हैं। इसका जो इस्तेमाल चार तारों का साइज मालूम करने के लिए किया जाता है। यह जीरो से छत्तीस तक लिखा रहता है। यहाँ पे फार्मूला है एच डब्ल्यू जी बराबर समानुपाती one by thickness of wire. ये वायर के जो है ना आकार को मापता है। इसके द्वारा सुपर जो है इनामेल तारों या केबल का व्यास मापा जाता है। धातु के चादरों की मोटाई इससे ही ज्ञात कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरीके का आपका वायर गेज है जिसमें आपको यहाँ पे नंबर दी गई है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये नंबर दिया गया है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन नहीं भी पूछा जाता है लेकिन आप इसे ध्यान दीजिएगा। स्टैंडर्ड वायर गेज कभी कभी पूछ देता है, फिगर दे देता है कि कौन सा स्टैंडर्ड वायर गेज है। ठीक है, ट्राई स्क्वायर क्या होता है, यह 90 डिग्री पर बना होता है। इसको लकड़ी के बने समकोण दिखाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। electrician इसका इस्तेमाल लकड़ी के बने ज्वाइंट्स नापने व देखने के लिए करते हैं। इसका जो ब्लेड है कुछ पतला व कुछ माइल्ड स्टील या कार्बन स्टील का बना होता है तथा स्टॉक एल्युमिनियम स्टील या ढालवा लोहे का बना होता है। इसका जो ब्लेड है इसकी लंबाई पंद्रह, बीस और तीस सेंटीमीटर होती है। इसे गुनिया भी कहते हैं। कुछ इस तरीके का है। देखिए इसे गुनिया यानी कि नपने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। देखिए इसमें ब्रास फेज कौन सा है यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है। स्टॉक किसे कहेंगे, ब्लेड किसे कहेंगे, सब यहाँ पे दिखाया गया है। आगे देखिए अगला है electrician नाइफ। electrician चाकू कैसा होता है, देखिए यह धातु का बना होता है जिसे हम फोल्डिंग नाइफ कहते हैं। यह तारों के इंसुलेशन को छीलने में काम आता है। इसमें जो है डबल ब्लेड लगा हुआ रहता है, एक तार को साफ करने के लिए तथा दूसरा इंसुलेशन क्या करने के लिए, उतारने के लिए, एक तार को छीलने के लिए और दूसरा उस पर कवर पीवीसी को उतारने के लिए। इसका जो साइज होता है पचास एम एम होता है। इसमें एक ब्लेड कम धार वाली तथा दूसरी अधिक धार वाली होती है। अब देखिए लाइन टेस्टर क्या है, तो लाइन टेस्टर यहाँ पे ध्यान से समझिए, सप्लाई लाइन को टेस्ट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसमें एक शीशे की ट्यूब होती है जिसमें नियॉन लैंप और दो इलेक्ट्रोड बंद होते हैं। एक इलेक्ट्रोड के श्रेणी में करंट को कम करने के लिए अधिक वैल्यू के प्रतिरोध जोड़ देते हैं। यह टेस्टर वोल्टेज के अनुसार ही बनाए जाते हैं, जैसे 500 वोल्ट और 1000 वोल्ट। देखिए कुछ इस तरीके का है, आपको कहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, कहाँ पे नियॉन लैंप लगा हुआ है, कहाँ पे रजिस्टर लगा हुआ है, कहाँ पे इंसुलेटेड स्टीम लगा हुआ है, क्लिप कहाँ पे है, अर्थिंग पॉइंट कहाँ पे है, ये सब आप इसको तो आप डेली यूज में भी करते हैं। डेली नहीं, घर में आपका रहता है, जब भी आपके घर में ये सारी चीज़ें का यूज कब करिएगा, जब जो है आप कहीं पे आपकी चेक करनी होगी कि लाइन पहुंच रहा है कि नहीं, इसलिए इसका टेस्टर, लाइन टेस्टर का आप यूज करते हैं। वाइस क्या होता है, देखिए जॉब करते समय उसे सही स्थिति में मजबूती से पकड़ने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, वाइस का प्रयोग आप करते हैं। ठीक है, इसकी मदद से जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट को पकड़ के उस पर छेनी मारना है, हथौड़ी मारना है, उसके आकार को चेंज करना है, इसलिए वाइस का प्रयोग करते हैं। इसकी मदद से फाइलिंग, मशीनिंग, स्क्रैपिंग ड्रिलिंग एवं रिमर्जिंग करते हैं आदि की प्रक्रिया की जाती है। इसका जो आकार है जबड़ों की चौड़ाई से व्यक्त किया जाता है। यह कई प्रकार के होते हैं। बेंच वाइज, जो बेंच वाइज का मतलब है बेंच में वाइस पकड़ के, बेंच जैसे होता है ना, जो electrician होते हैं जो काम करते हैं थोड़ा ऊंचाई पर, तो बेंच तरीके का बना हुआ रहता है। देखिए इसको समानांतर वाइस भी, वाइस भी कहते हैं। इसका उपयोग सभी प्रकार की चीज़ों को पकड़ने के लिए किया जाता है। यह आईएसआई के अनुसार 75 एम एम से 150 एम एम साइज में उपलब्ध होती है, जिसे जौ से मापते हैं। यहाँ पे भारत में जुगाड़ू टेक्नोलॉजी होती है, यहाँ से लोग अपने अपने तरीके से अपने अपने यूज के लिए भी आ, लोग बना लेते हैं औजार को। इसकी बॉडी व मूवेबल जौ कास्ट आयरन के बने होते हैं, जो जौ पर हार्ड कार्बन स्टील की प्लेटिंग स्क्रू द्वारा कसी गई रहती है। अब देखिए इसका जो स्पिंडल होता है माइल्ड स्टील का बना होता है। यहाँ कुछ इस तरीके का होता है। इस तरीके का आप देखे होइएगा जहाँ पे, कहाँ पे पंक्चर वाले दुकान में या मोटरसाइकिल बनाने वाले में, मतलब सब जगह आप देखे होइएगा, जो कि रिपेयरिंग वाले काम करते हैं वहाँ पे होता है। किसको फिक्स्ड जॉ कहते हैं, जॉ प्राइस क्या है, यहाँ पे मूवेबल जॉ कौन सा है, सब यहाँ पे दिया हुआ है। बॉडी क्या है, नट क्या है, हैंडल क्या है, सब यहाँ पे है, जो कि आप एक बार देख लीजिएगा अच्छे से बन जाएगा। पाइप वाइज क्या है, देखिए पाइप वाइज कुछ इस तरीके का होता है। इसमें पाइप डालने और चूड़ी डालने के समय पकड़ने में काम आता है। इसे भी आकार के बने होते हैं। इसका जो साइज होता है जौ से अधिकतम व्यास में लिया जाता है। भी का कोण सामान्यतः 90 डिग्री का होता है। इसकी बॉडी व जौ कास्ट आयरन तथा स्पिंडल और हैंडल माइल्ड स्टील का बना हुआ रहता है। कुछ इस तरीके का होता है, जो कि चूड़ी वूड़ी किसी भी ऑब्जेक्ट में डालने में काम आता है। अब मशीन वाइज देखिए, मशीन वाइज ये है, मशीन ये दिख रहा है आपको फिगर, ये मशीन वाइज है। मशीन के ऊपर की किसी भी चीज़ को पकड़ने के लिए, उसकी सफाई आदि के लिए काम में उपयोग ली जाती है। अब लाइन वाइज देखिए, लाइन वाइज कुछ इस तरीके का फिगर आपको दिख रहा है। इसको जो है ओवर हेडेड के तारों को पकड़ने के लिए काम में आता है। जो ऊपर के दो तारों के बीच में इसको लगा करके आप टाइट कर सकते हैं, ओवर हेड तार होगा। आगे देखिए हैंड वाइज क्या है, तो यह एक छोटी हाथ में पकड़कर प्रयोग में लाने वाली वाइज होती है, जो कि माइल्ड स्टील या रॉड आयरन की बनाई जाती है। इसमें हैंडल के स्थान पर एक सफलाई नट दिया गया रहता है। देखिए कुछ इस तरीके का रहता है। इसके प्रयोग से ओवरहेड लाइन पर या सख्त तारों के ज्वाइंट को वाइज से पकड़ने हेतु काम में लगते हैं। इसके अतिरिक्त इसका प्रयोग फीटर, शॉप, तलों की चाबियाँ बनाने तथा इंस्ट्रूमेंट शॉप में भी जॉबों को पकड़ने के लिए आप इसका उपयोग करते हैं। देखिए कहाँ पे विंग नट है, कहाँ पे स्प्रिंग है, ये सब आप आराम से बता सकते हैं। पिन वाइज क्या है, यह छोटी वाइज होती है, ठीक है, यह छोटी वाइज होती है। इसका जो है जॉ ड्रिल चौक की तरह होता है। यह पिन आदि को पकड़ने के लिए किया जाता है। अधिकतर घड़ी साजों व इंस्ट्रूमेंट सेक्शन में काम में आती है। इसका साइज जॉब के अनुसार घड़ियों के पुर्जे लिए जाते हैं। उसके जबरे जो होते हैं ड्रिल चक की तरह होते हैं। अब देखिए सोल्डरिंग आयरन, आप देखिए ये फिगर आप देख लीजिए, पिन वाइज का ये फिगर दिया हुआ है, ठीक है। कहाँ पे जॉ जॉ दिया हुआ है, चक दिया हुआ है, हैंडल दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए सोल्डरिंग आयरन आप में से बहुत से ऐसे electrician वाले मेरे मित्र होंगे जिन्होंने देखा होगा, यूज भी किया होगा। मैंने तो बहुत बार यूज किया इसका, ठीक है। घर के इक्विपमेंट कोई भी कोई चीज़ को मतलब कि जोड़ने वोड़ने में, सोल्डिंग करने में हम खूब यूज किए थे। डीटीएच बनाने में खूब टीवी उवी बनाए हुए हैं हम। तो ये सब करने कारखानी हम खूब किए कारस्थानी। देखिए ये जो है ना मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। हैश्ड सोल्डरिंग आयरन होता है, कैटरिज्ड सोल्डरिंग आयरन होता है, इलेक्ट्रिक सोल्डरिंग आयरन होता है और गैस सोल्डरिंग आयरन। ये चार प्रकार के सोल्डरिंग आयरन हैं, जिसमें से देखिए किस चीज़ का आपको यूज होता है, ये सभी चीज़ आपको के पास रहनी चाहिए अगर आप आयरन करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आयरन पच्चीस वाट का है। उसके बाद ये डिसोल्डर वायर है, यहाँ पे दिया हुआ है। सोल्डर पेस्ट है, पेस्ट लगा करके ही डिसोल्डर वायर को गला करके ही आप यूज कीजिएगा। ये सोल्डर वायर आपका यहाँ पे है, ये ट्विस्टर है जो कि पकड़ने का काम करता है, जो छोटे छोटे महीन वायर होते हैं। और ये जो आपका है स्टैंड है जिसमें आप आयरन को घुसा करके रखते हैं, सोल्डर आयरन को घुसा करके रखते हैं, ठीक है। आगे देखिए इलेक्ट्रिक आयरन पच्चीस वाट से लेकर एक सौ पच्चीस वाट तक मिलते हैं, मिल सकते हैं, ठीक है। आगे देखते चलते हैं। अगला है रावल प्लग टूल। रावल प्लग टूल क्या है, ध्यान से देखिए। रावल प्लग टूल इस औजार में धातु का बीट लगा हुआ रहता है जो कि अधिकतर स्टील का बना हुआ रहता है। प्लग साइज के अनुसार ही बीट का नंबर टूल में होते हैं, ठीक है। और जो इसका जो इस्तेमाल है पत्थर और सीमेंट की दीवारों पर सुराख करने के लिए किया जाता है। टूल को प्रयोग करते समय धीरे धीरे उसे घुमाते रहना चाहिए। इसका प्रयोग जो है धातु की बनी हुई चीज़ों पर नहीं करना चाहिए। इसका जो नंबर अनुसार आठ, दस, बारह, चौदह इत्यादि दिया गया रहता है। देखिए इस तरीके का रावल प्लग टूल है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए अगला पॉइंट है कि stock and die. Stock and die क्या है, तो स्टॉक डाई को रखने के लिए होता है। क्या होता है, स्टॉक जो होता है डाई को रखने के लिए, यह कास्ट आयरन स्टील का बना हुआ होता है, ठीक है। किसका बना हुआ रहता है, कास्ट आयरन स्टील का बना हुआ रहता है। डाई से बाहरी चूड़ी को काटने में काम में लेते हैं। इसका आकार जो होता है काम के व्यास के हिसाब से बदलता है। ज़्यादातर 12 एम एम, अठारह एम एम, पच्चीस एम एम और 30 एम एम साइज के मिलते हैं आपको मार्केट में। डाई, डाई में दो टुकड़े होते हैं जिनमें चूड़ी कट हो, चूड़ी जो होती है कटी होती है। इनमें एक तरफ की जो चूड़ियाँ होती है वो टेम्पर से, टेम्पर में ग्राइंड की होती होती है। इन टुकड़ों को स्टॉक में लगे स्क्रू की सहायता से अपनी आवश्यकता अनुसार एडजस्ट करके चूड़ी काटते हैं। कुछ इस तरीके का फिगर आपको दिख रहा है। Stock for head die, stock for round die, round die भी होता है और हेड डाई भी होता है। तो ये सारे आपके यहाँ पे अक्रॉस फ्लैट है, ये दिया हुआ है। आगे कैंची के बारे में समझते हैं, इससे एक क्वेश्चन रहता है इसलिए ध्यान दीजिएगा। इसका उपयोग जो है एम्पायर क्लॉथ लेथोराइड पेपर काटने के लिए किया जाता है। इसका जो साइज होता है डेढ़ सौ एम एम से दो सौ एम एम होता है। देखिए आगे वाले को जो ब्लेड होता है जिससे कट होता है उसे ब्लेड कहते हैं। फिंगर होल्स कहाँ पे है ये देख लीजिए, हैंडल कहाँ पे है ये देख लीजिए। उसके बाद पॉइंट पॉइंट कहाँ पे है, पिन कहाँ पे है वो देख लीजिए, पाइवोइट पॉइंट कहाँ पे ये देख लीजिए, कैंची ये है। अब देखिए कटर के बारे में समझते हैं। कटर या कर्तक उससे भी कहते हैं। इसके द्वारा धातु की चादरें काटी जाती है। यह दो प्रकार की होती है, टीन कटर, एक पहला तो टीन कटर होता है और दूसरा एवी-, एविएशन सीन होता है। देखिए ध्यान से इस तरीके के, के यहाँ पे फिगर दिए हुए हैं। पहला फिगर आपको दिख रहा है टीन कटर का, इसका आकार डेढ़ सौ, दो सौ, अढ़ाई सौ, मोटा मोटी सबका आकार डेढ़ सौ के आसपास आपको दिया जा रहा है। दूसरा वायर कटर होता है जिससे आप लोग वायर को काटते हैं या तारों को काटने के लिए उपयोग में लाई जाती है। इसका इस्तेमाल उस समय क्या करते हैं जब जली हुई मशीनों की वायर की कटिंग करनी होती है। यह अलग अलग साइजों का मिलता है, जैसे डेढ़ सौ एम एम वाली मिलती है आपको। स्नैपर क्या होता है, स्नैपर सेट क्या होता है, देखिए ध्यान से।
स्नैपर सेट या सूक्ष्म कर्तक सेट क्या होता है, आपको यहाँ पे केवल ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। यह जो है नट और बोल्ट को कसने के लिए काम में ली जाती है। यह प्राय छः स्नैपर, ये जो है ना हम बार बार स्नैपर स्नैपर में कंफ्यूजन हो जाता था हमको, ठीक है। एक स्नैपर होता है, एक क्या होता है, आप जल्दी कमेंट कीजिए। जो गोल वाला होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, आप लोग कमेंट कर दीजिए। यह नट और बोल्ट कसने में काम में ली जाती है। यह प्राय छः बारह नौ आदि से से जो होती है ना सेट के रूप में पाई जाती है। यह कास्ट स्टील व कार्बन स्टील की बनी होती है, जिसे हार्ड एवं टेम्पर स्पैनर कहते हैं। स्पैनर इसको हम याद रखते हैं, स्पैनर, ठीक है। डाई रिंच एक होता है डाई रिंच, एक होता है स्पैनर। यह कई प्रकार का होता है, उसे क्या कहते हैं, डाई रिंच। यह देखिए, यह सिंगल एडिट स्पैनर होता है। इसका जो एक ही सिरा होता है और एक ही मतलब साइज का नट खोलने के में काम में आती है। डबल एक्सपेंडेड स्पैनर क्या होता है, इसके दोनों तरफ सिरे होते हैं और तथा दो अलग अलग साइज के नट को ये खोल सकता है, डबल वाला, ठीक है, ट्रिपल वाला नहीं होता है। विद्युत कार प्राय तीन से पच्चीस एम एम जबड़े वाले डबल स्पेंसर का यूज करते हैं, एडेड स्पेंसर का प्रयोग करते हैं। स्टील फुट रूल क्या है, तो मैकेनिकल काम में तैयार की जाने वाली वस्तु और मशीन के भाग आदि की लंबाई मापने के लिए स्टील फुट रूल का प्रयोग किया जाता है। इसको जो है दूसरे कामों के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसका साइज डेढ़ सौ एम एम और तीन सौ एम एम होता है। यह कास्ट स्टील या स्टेनलेस स्टील का बनाया जाता है। देखिए कुछ इस तरीके का स्टील फुट रूल है दिया हुआ है। अब देखिए चार मोड़ दो फुट रूल क्या होता है, फोर फुट टू फुट रूल क्या होता है, ध्यान से सुनिए। यह लकड़ी का बना हुआ दो फुट रूल होता है। इसको आसानी से रखने पर इसके लिए चार फोल्ड किए जाते हैं। इसके ऊपर सेंटीमीटर और इंच निशान लगे रहते हैं। देखिए कुछ इस तरीके का आपको दिया रहता है, आप अपने यूज के अनुसार आप इसे बढ़ा घटा सकते हैं। पिंसर क्या होता है, तो ध्यान से देखिए पिंसर क्या होता है। इसके दो, दोनों जौ गोलाई के अंदर की तरफ मुड़े होते हैं। इसकी एक टांग पीछे से फ्लैट होती है जो कि लकड़ी से लकड़ी में से कीलों को निकालने में काम आती है। इसका जो साइज होता है लंबाई के अनुसार नहीं, लंबाई के अनुसार होता है, जैसे सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, दो सौ एम एम इत्यादि। ये कटिंग यहाँ पे एज है और जौ यहाँ पे है, पाइवेट पॉइंट है यहाँ पे और हैंडल है यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। आप इसे पेंसिल को याद रखिएगा। सेंटर पंच क्या होता है, देखिए सेंटर पंच जब किसी धातु पर छेद करना हो तो उसे पॉइंटर करते हैं, इसके लिए सेंटर पंच का यूज करते हैं पॉइंट करने के लिए। देखिए यह जो है हाई कार्बन स्टील का बना होता है, जिसकी मोटाई चार एम एम से बारह एम एम होती है और लगभग यह एक सौ पच्चीस एम एम लंबे होते हैं। इसके आगे का भाग टेम्पर होता है और तथा इसका पॉइंट का कोण 90 डिग्री होता है। कितना होता है इसका पॉइंट का कोण? 90 डिग्री। ये देखिए यहाँ से ये आपका पिंच करने वाला सेंटर पंच हो गया। मेंटल वर्क पीस यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे है, सेंटर पंच किए हुआ है ठीक है। रिंच देखिए, अब इसको क्या कहते हैं, इसको हम लोग सलाही रिंच भी कहते हैं। इसको मेनली हम लोग रेंच के नाम से जानते हैं। इसका वो जो ओरिजिनल नाम होता है उसे रेंच कहते हैं, लेकिन हम लोग सलाही रिंच, इस पर एक भोजपुरी गाना भी बन गया है।
कि सलाही रिंच से खोला था, क्या खोला था आप जानते भी होइएगा, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल करने की ज़रूरत नहीं है। यह लोहे के पाइप को पकड़ने, खोलने, कसने के लिए इस उपयोग किया जाता है। इसका जो साइज है 200 सौ एम एम से 250 एम एम होता है। यह कई प्रकार के होते हैं, screw wrench, monkey wrench, pipe wrench और चैन रेंच होता है। स्क्रू रेंच कैसा होता है तो ध्यान से देखिए, यह जो है रेंच बहुत अधिक इस्तेमाल किया जाता है। इससे जो बॉडी के साथ पंद्रह से पंद्रह डिग्री से पैंतालीस डिग्री का कोण बनाता है उसे हम स्क्रू रेंच कहते हैं। स्क्रू रेंच कितना से कितना बनाएगा, पंद्रह से पैंतालीस बनाएगा। इसके मूवेबल जॉ पर चूड़ी कटी हुई रहती है जो एक वर्म के साथ मिलती है। वर्म को घुमाने पर मूवेबल जॉ आगे पीछे होता है। इसे एडजस्टेबल रेंच भी कहा जाता है। स्क्रू रेंच कुछ इस तरीके का है। आमतौर पर सभी के घर में इसी तरीके का रिंच पाया जाता है जिसे हम लोग सलाही रिंच कहते हैं। ये मंकी रिंच है, बंदर की तरह ये दिखता है, इसलिए मंकी रिंच इसका नाम पड़ा है। इसके जॉ जो है ना बॉडी के समकोण 90 डिग्री बनाता है तथा मूवेबल जॉ के नीचे वाले भाग चूड़ियाँ कटी रहती है। चूड़ी के नीचे एक नट लगा हुआ रहता है जिसे घुमाकर movable jaw nut bolt size के अनुसार एडजस्ट करता है। जहां अलग अलग साइज के नट व बोल्ट कसने के लिए, खोलने के लिए वहां पर इसका प्रयोग होता है। पाइप रेंच क्या होता है, यह कार्बन स्टील का बना हुआ रहता है। देखिए पाइप रेंच से पाइप को खोला जाता है, ठीक है। यह यह कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का होता है, बॉडी, फिक्स्ड जॉ, मूवेबल और स्लाइडर, कुछ चार प्रकार के होते हैं। देखिए ये फिगर भी देखते चलिएगा आप लोग ध्यान से। इसकी बॉडी के साथ दो लीप स्प्रिंग लगे होते हैं जो जबरों में दांत, जो जबरों में बने दांतों को अच्छी तरीके से पकड़ कर रखते हैं। स्लाइडर नट नर्ल किया जाता है। क्या किया जाता है, नर्ल किया जाता है, जिसे घुमाकर रेंच को पाइप के साथ, पाइप के साइज के अनुसार एडजस्ट किया जाता है। यह अलग अलग साइजों में मिलता है। चैन रेंच क्या होता है, देखिए चैन का बना हुआ रिंच को हम लोग चैन रेंच कहेंगे। यह पाइप रेंच की तरह होता है। इसके बड़े बड़े साइजों के पाइपों को खोलने की आकर्षण, जैसे आप घर में कल कभी हला होगा ना तो पाइप रेंच देखे होइएगा, मोटा मोटा दो गो तीन गो चार गो लेके आता है और पाइप को पकड़ता है। जब सौ डेढ़ सौ फीट से ज़्यादा चला जाता है तो पाइप को पकड़ने में काम करता है वो। अब देखिए इसमें एक रॉड के सिरे पर दोनों फ्लैट लगी रहती है जिस जिनके सिरे पर दांतें कटी होती है। इन प्लेटों के साथ एक चैन लगी होती है जिसे चैन को खींचने पर खांचे में फंसाया और फंसाकर घुमाया जाता है। माइक्रोमीटर क्या है, यह सूक्ष्म यह एक सूक्ष्म मापी यंत्र है जिसके द्वारा किसी तार का व्यास या पदार्थ की मोटाई नापने के लिए प्रयोग की जाती है। इससे जीरो दशमलव जीरो जीरो एक तक सूक्ष्मता में मापा जा सकता है। इसका जो साइज होता है जीरो दशमलव दो पाँच एम एम से अधिक होता है। यह यू के आकार का बना होता है। इसे स्क्रू गेज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, स्क्रू गेज या माइक्रोमीटर। ये कुछ इस तरीके का इसमें देखिए ट्रिम्बल कहाँ होता है, थिम्बल कहाँ होता है, रैक्चेट स्टॉप स्टॉप कहाँ होता है, एवियल स्पिंडल कहाँ होता है, लॉक कहाँ होता है, फ्रेम कहाँ होता है। ये सारे आपको एक बार देख लेने हैं ध्यान से, वीडियो को रोक करके आप एक बार देख लीजिएगा। यह तीन प्रकार के होते हैं, out outside micro micrometer, inside micrometer, depth micrometer है, ठीक है। आउटसाइड माइक्रोमीटर की लंबाई होती है पच्चीस एम एम की होती है। इस माइक्रोमीटर की सहायता से बाहरी भागों को चौक या मापने का काम किया जाता है। इनसाइडर माइक्रोमीटर क्या करता है, इनसाइडर इन इस माइक्रोमीटर की सहायता से भीतरी भागों को चौक करने में या काम में लेते हैं। इसमें कम से कम दो इंच या पचास एम एम तक माप ले लिया जा सकता है। अब डेप्थ वाला क्या होगा, डेप्थ यानी गहराई वाला, इस माइक्रोमीटर की सहायता से किसी जॉब की स्लॉट, ग्रुप व छेद की गहराई मापते हैं। इसकी रेंज जो होती है जीरो से एक इंच, एक से दो इंच, दो से तीन इंच इत्यादि होती है। नाम से ही पता चलते रहता है। अब देखिए डिजिटल माइक्रोमीटर अब आ गया है। अब देखिए डिजिटल, हर चीज़ डिजिटल हो रहा है। डिजिटलाइजेशन की प्रक्रिया द्वारा सब चीज़ डिजिटल हो रहा है। देखिए यहाँ पे जो दिख रहा है आपको डिजिटल मीटर भी इसमें दिख रहा होगा। यह एक विशेष प्रकार का माइक्रोमीटर है जिसके फ्रेम पर लॉकिंग स्क्रू के नीचे एक डिजिटल डायल लगा हुआ रहता है जिसे डिजिटल काउंटर कहते हैं, जिस पर रैचेट तथा थिम्बल द्वारा लिया गया माप आता है, जिसका संबंध गरारियों द्वारा माइक्रोमीटर स्पिंडल से होता है। इससे जीरो त्रुटि दूर करने के लिए स्क्रू भी लगा होता है। इंसुलेशन रिमूवर क्या होता है, तो यह तारों के ऊपर का इंसुलेशन उतारने के लिए काम में लिया जाता है। इसकी साइज जो होती है डेढ़ सौ, दो सौ, अधिकतर इसका जो प्रयोग जो है फैक्ट्रियों में होता है जहाँ पे इंसुलेशन को उतारना होता है, ठीक है। तो ये इंसुलेशन यहाँ पे ये दिया हुआ है, इंसुलेशन आपका रिमूवर यहाँ पे है। इंसुलेशन मतलब पीवीसी को रिमूव करना, इसको हम इंसुलेशन रिमूवर कहेंगे। पुली पुलर क्या होता है, तो देखिए यह मशीनों को पुली उतारने में काम में आता है। ज़्यादातर यह कास्ट आयरन स्टील की बनाई जाती है, ठीक है। आगे देखते हैं अगला यहाँ पे है, यह दो या तीन भुजाओं वाला होता है जिसे जिसे जो है टू लैग पुली या पुलर या थ्री लैग पुली पुलर कहते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके का होता है। इसमें जो है आपको बेयरिंग उतारने का काम में लिया जाता है। इसको मेनली किस में काम में लिया जाता है, बेयरिंग उतारने में इसका काम में लिया जाता है, ठीक है। रिवर्सिबल क्लोज लेग यहाँ नीचे वाले को कहेंगे, क्रॉस आर्म जो ऊपर वाला होता है, हेक्सागोनल हेड और फोर फोर्सिंग जो फोर्सिंग जो स्क्रू है, ये सारी चीज़ यहाँ पे जो फोर्स लगाता है। ये पुली रिमूवर है जो कि पुली को रिमूव करता है। बेरिंग रिमूव पुलर क्या हो जाएगा, तो अगला है यह मोटर की शाफ्ट से बेयरिंग निकालने में काम में आता है। यह भी दो या तीन टांग वाला होता है। देखिए यह भी कास्ट आयरन स्टील का, सभी तो कास्ट आयरन स्टील का ही बनाया जाता है। इसका साइज 20 सेंटीमीटर से 200 मिलीमीटर होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। ये पुली साइज रिमूवर हो गया। क्या हो गया ये, ये बेरिंग पुलर हो गया। क्या हो गया, बेयरिंग पुलर। अब वायर ट्रिपर क्या हो गया, जो वायर ट्रिप करता है। यह तारों का इंसुलेशन उतारने में काम आता है। इसके अंदर छोटे बड़े साइजों के खांचे बने हुए रहते हैं। इसका साइज 200 सौ एम एम से साढ़े तीन सौ एम एम तक होता है। इसे एक गेट सेटर होता है। इसमें क्या होता है, गेट सेटर भी होता है इसमें। देखिए कुछ इस तरीके का होता है। Length stop, pressure adjustment knob हो गया, कटर हो गया, हैंडल हो गया, ये सारी चीज़ें आपका वायर स्टीवर में होता है। इसकी सहायता से इंसुलेशन छीलने वाले तारों का गेज सेट करने के लिए किया जाता है। क्रिम्पिंग टूल या उर्मिक औजार, इसका यूज देखिए कैसे होगा, ये क्या होता है। देखिए यह तारों के जोड़ थिम्बल आदि उतारने में इसका प्रयोग होता है। यह अलग अलग साइज के मिलते हैं आपको। क्रिम्पिंग टूल क्या करता है, ये तारों के जोड़ को थिम्बल आदि लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, जोड़ लगाने के लिए किया जाता है, तारों को जोड़ने में इसका उपयोग करते हैं। साहुल क्या कहते हैं, देखिए एक बार घर बनवा रहे थे तो उसमें क्या साहुल साहुल बार बार राजमिस्त्री बोल रहा था, समझ में नहीं आता साहुल कौन है। साहुल देखिए कुछ इस तरीके का है। साहुल आपको ये वो जो है ना क्या मापता है, वो आपकी ईंट सही जुड़ रही है या नहीं जुड़ रही है, कहीं आड़े तिरछा तो ईंट आपकी छत आपकी दीवार तो नहीं जुड़ रही, इसके लिए साहुल का प्रयोग किया जाता है। यह धातु का बना हुआ एक प्लम्बॉब होता है, इसका निचला सिरा जो है नोकदार होता है तथा ऊपर वाला सिरा में धागे बंधे होते हैं। यह सीधी खड़ी लाइन बनाने में काम में आती है, यानी सीधा आपको दीवार बनाने में काम में आता है। अब मापन टेप क्या होता है, देखिए जिसको हम लोग इंची टेप के नाम से जानते हैं। मेजरिंग टेप क्या होता है, यह लंबाई मापने में काम में आती है। इसकी लंबाई दो मीटर से बीस मीटर तक होती है। यह टेप टेप कपड़े या धातु की पतली चादर से बनी होती है। ये देखिए टेप कपड़े या धातु की पतली चादर से बनी होती है, मेजरिंग टेप इसे कहेंगे, ठीक है, जिसको हम लोग इंची टेप के नाम से जानते हैं। Ratchet bit brace, ratchet bit brace क्या होता है, ध्यान से देखें। यह बड़ी बड़ी बलियों या मोटे लकड़ियों के बोर्डों में छेद करने में काम में आती है। बिजली के काम में के लिए 25 एम एम साइज का प्रयोग किया जाता है। कुछ इस तरीके का होता है, वही वाला इसका फिगर हम पहले भी बता दिए थे। रेचिट बीट ब्रेस आपका ये है, ठीक है। इसमें क्या होता है, सेल, हैंडल, जॉ, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखना है। ब्लो लैंप क्या है, यह केवल ज्वाइंट को सोल्डर करने तथा किसी भी चीज़ को गर्म करने में काम में आता है। इसका साइज तेल टंकी की क्षमता से लिया जाता है, जैसे कि लीटर आदि। यह जो है अधिकतर पीतल का बना होता है तथा टंकी के ऊपर उसका जो है निश्चित कोण पर बर्नर लगा हुआ रहता है। इसमें मिट्टी के तेल का प्रयोग करते हैं। इससे आग लगने व झुलसने की संभावना रहती है। इससे क्या होती है, आग लगने व झुलसने की क्या रहती है संभावना, ब्लो लैम्प का यूज से। अब देखिए एलन की क्या है, तो यह छः भुजा वाली एक ठोस तथा अंग्रेजी के एल अक्षर के समान अक्षर के बनी होती है। इसका प्रयोग जो होता है एलन हेड, बोल्ट या स्क्रू कसने व खोलने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इस तरीके का मोटरसाइकिल में ज़्यादा यूज किया जाता है। मोटरसाइकिल में कुछ इस तरीके का स्क्रू होता है, इसे सेफ्टी स्पैनर भी कहते हैं। यह भी भिन्न भिन्न साइज के एक ही सेट के रूप में मिलता है, ठीक है। इसका उपयोग आप लोग करते हैं। एक यह भी रिंच का ही एक प्रकार है। रांदा किसे कहते हैं, देखते हैं जब भी आप लकड़ी का कोई काम करवाते हैं उसमें रांदा मारा जाता है, ठीक है ना, आपके चौकी पे रांदा मारा जाता है। यह लकड़ी की सतह को स्मूथ चिकना करने के लिए रांदा मारा जाता है। यह लकड़ी तथा लोहे की बॉडी में भिन्न भिन्न साइजों में मिलते हैं। इसका साइज ब्लेड की चौड़ाई व रंदे की लंबाई के निर्भर करता है। तीन सौ इंटू पाँच सौ एम एम इसकी लंबाई होती है। इसके मुख्य भाग का पर, मुख्य भाग दो तीन प्रकार के होते हैं, बॉडी, ब्लेड और हैंडल, ठीक है। ये भी अब डिजिटल आ चुका है। रांदा भी क्या आ गया, डिजिटल आ गया। पहले जो है रांदा हाथ से किया जाता, अब डिजिटली किया जा रहा है, ठीक है।
तो इसके देखिए कौन कौन से भाग है, एडजस्टेबल नट कौन सा हो गया, फ्रॉग किसे कहेंगे, lever cap, button, body, toe, knob, ये सारी चीज़ें आप एक बार देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो रोक करके आप देख लीजिए, रांदा क्लियर हो जाएगा। अब देखिए रीमर क्या हो गया, अब हम इसको रोक करके समझाएंगे तो तीन चार घंटे का सेशन हो जाएगा, इसलिए आप लोग इसे देख कर कर लीजिए। अभी ही एक घंटा क्रॉस कर गया होगा। रीमर देखिए, रीमर क्या है तो कंड्यू, कंड्यूट पाइप को काटने या छेद करने के लिए, छेद करने के बाद कुछ लोहे के टुकड़े या तेज सिरे रह जाते हैं जिससे तारों को हानि हो सकती है। इस तेज सिरों को रीमर से साफ़ किया जाता है, यानी मेनली जो है ना रीमर जो होता है साफ़ करता है, ठीक है। रीमर क्या करता है, साफ़ कर देता है। आगे वाला जो देख रहे हैं आप कटा हुआ भाग, इसी से साफ़ करता है। अब देखिए मशीनरी जो है, मशीनरी बीट क्या होती है, तो इसको ड्रिलिंग मशीन में लगाकर मार्बल, स्टोन, टाइल्स इत्यादि में छेद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो साइज होता है तीन एम एम, छः एम एम और बीस एम एम होता है। ये देखिए ये बीट होता है, इसको आप लोग डिजिटली भी अब सॉरी इसको हाँ आप इसे जो है ना, इसको का भी एडवांस वर्जन आ गया, जिसे आप क्या बोलते हैं, एक मशीन आता है उसमें लगा करके आप डिजिटल क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक से छेद कर सकते हैं, ठीक है। हाँ स्क्रू। आगे देखिए ऑर्गर क्या कहता है, ऑर्गर के बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। यह एक प्रकार का जिमलेट होता है जो कि मोटी लकड़ी में छेद करने के लिए बढ़ई इस्तेमाल करता है। इसका साइज बारह एम एम, पंद्रह एम एम, अठारह एम एम होता है। आगे देखिए टोंग क्या है, यह गर्म चीज़ों को पकड़ने के लिए जो कि लोहार यूज करता है उसे टोंग कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए अगला है, आगे देखिए इसका जो साइज होता है देखिए इस तरीके का होगा, जो चिमटा जिसको कहा जाता है टोंग है, ये ये लोहार यूज करते हैं। अढ़ाई सौ, तीन सौ और साढ़े तीन सौ एम एम होता है। अब आगे देखिए स्क्राइबर, देखिए ध्यान से, स्क्राइबर क्या है यहाँ पे, जो कि बेंट पॉइंट क्या है, स्ट्राइट पॉइंट क्या है, ग्रिप क्या है, ये ध्यान रखिएगा। यह माइका, बैकेलाइट, हाइलम तथा धातु की चमकदार सतह पर निशान लगाने के लिए इसे या लाइन खींचने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। यह पाँच एम एम मोटी तार के बनाए जाते हैं, जिसके दोनों सिरे जो है नुकीले, हार्ड तथा टेम्पर किए हुए रहते हैं। इसकी लंबाई डेढ़ सौ एम एम से अढ़ाई सौ एम एम तक होती है। पाइप कटर क्या है, तो यह जो है कॉपर ट्यूब नर्म जो है पाइप को काटने के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें जो है तीन कटिंग ब्लेड लगे हुए रहते हैं, जिनमें से एक अस्थिर जौ के साथ कसा हुआ रहता है और दो ब्लेड चलाया चलायमान जौ के साथ कसे हुए रहते हैं। कट काटे जाने वाले पाइप को कटर के जौ में पंच द्वारा यहाँ पे पंच किया हुआ रहता है और पेंच हैंडल को थोड़ा थोड़ा कसते हुए हैंडल को पाइप के चारों तरफ घुमाते हैं, जिससे पाइप क्या हो जाता है, कट जाता है। इसका साइज क्या होता है, तीन सौ, नौ सौ तक की लंबाई में होता है। अब देखिए कुछ औजारों की सुरक्षा एवं रख रखाव की सावधानी यहाँ पे पढ़ लेते हैं ताकि आपका ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाए। औजारों की सुरक्षा, care of maintenance of hand tool. अब जो है अभी तक तो आप औजार को पढ़ रहे थे, अब उस औजार की सुरक्षा कैसे कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। पहला प्लायर होता है, क्या होता है, पहला प्लायर होता है।
पहला प्लायर होता है, देखिए इनमें जो इससे जो है लोहे के तार और आ, कोई अन्य सख्त चीज़ ना काटें। प्लायर से आपको क्या करना है, कोई लोहे की चीज़ या कोई सख्त चीज़ ना करना है, काटना है। गर्म वस्तुएं इससे ना पकड़ें। आ, इसे जो है हैमर की तरह प्रयोग में ना लाए प्लायर का, ठीक है, जो कि आप तार और काटने में यूज कर लेते हैं, जिसको आप लोग पिलास भी कहते हैं। प्लायर पर इंसुलेशन को ठीक प्रकार से रखें, ठीक है, उस पर इंसुलेशन को ठीक से रखना चाहिए। स्क्रू ड्राइवर जिसको पेचकस के नाम से जानते हैं, इसका जो है एज अधिक तेज नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए। इसे हैमर या चीजल की तरह प्रयोग मत कीजिए। अब हैमर की तरह ठोकने उकने मत लग जाइएगा। ढीले हैंडल वाले स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ढीले हैंडल जिसका स्क्रू ड्राइवर होगा उसका प्रयोग ना करें। हैंडल पर तेल का कोई भी अंश नहीं होना चाहिए। अब देखिए हैमर, इसे ढीले हैंडल में से प्रयोग ना करें। जैसे हैमर ढीला उसका हैंडल होगा तो उससे प्रयोग कीजिएगा तो वो छिटक कर किसी के सिर पर लग सकता है, किसी के बॉडी पर, किसी के मतलब दूसरे को नुकसान पहुँचा सकता है। इसे काम के अनुसार ही इसका प्रयोग करिए। इसके ऊपर तेल का भी कोई अंश नहीं रहना चाहिए ताकि ये छिटके ना। अब देखिए टेनन सौ या हेक्सा सौ, ठीक है, हेक्सा सौ जो जिसको आरी कहते हैं, इसको इसको जो है त्रिकोण रेती से ही तेज करना चाहिए, जो कि 90 डिग्री वाली होती है, ठीक है। त्रिकोण रेती से यूज करना, जंग से इसे बचाना चाहिए। जब प्रयोग में न लाए तो इसे ग्रीस लगा कर रख दीजिए ताकि उसमें जंग न लगे। इसका जो है हैंडल ढीला नहीं होना चाहिए, लोहे पर इसे नहीं चलाना चाहिए, ठीक है। हेक्सा देखिए, किसी भी चीज़ को काटते समय हेक्सा को सीधा नहीं आ, सीधा नहीं रखने से उसका ब्लेड टूट जाता है। हेक्सा को आप सीधा रखिएगा, ठीक है, जंग से बचाकर रखिए और काटते समय वही ब्लेड पर पानी डालते रहिए, ठीक है, या आप उसमें कूलेंट डालते रहिए। पोकर जो है इसे अधिक तेज़ रखें, इसे मेटल पर प्रयोग न लाए, इसे मेटल पर मेटल पर प्रयोग आपको नहीं करना है। जिमलेट क्या है, इसे बिना हैंडल का प्रयोग आपको करना ही नहीं, नहीं तो आपके हाथ में छेद हो जाएगा, ठीक है। छेद करते समय किसी भी इसे सीधा रखें, नहीं तो इसका पेंच आप वाला सिरा खराब हो सकता है। हैंडल कसा होना चाहिए। ड्रिलिंग मशीन, इसे मशीन को हमेशा साफ़ रखें। हाँ, ड्रिलिंग मशीन इसे साफ़ रखें, इसे गियर में ग्रीस लगा कर रखें। इसका गियर हमेशा ग्रीस लगा रहेगा तो अच्छे से चलेगा। ड्रिल बिट उसके जॉ के से अच्छी तरीके से कस कर ही काम कीजिए। छेद करते समय इसके लंबवत रखना चाहिए। यदि छोटा छेद यदि छेद छोटा या बड़ा करना हो तो पहले छोटे बीट से छेद करना चाहिए, उसके बाद इस उसके बराबर वाले बीट के साइज़ के अनुसार छेद कीजिए। फॉर्मल चीजल क्या है, इसे किलो के ऊपर प्रयोग में ना लाएं। इसे एड्स को तेज करने के लिए पत्थर का प्रयोग करें, स्क्रू ड्राइवर की तरह प्रयोग में ना लाएं। कोल्ड चीजल, इसके ऊपर तेल का कोई भी अंश नहीं होना चाहिए, इसका एड्ज ठीक सुरक्षित होना चाहिए। मशरूम हैंड वाली छेनी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। रेती क्या है, बिना हैंडल्स के इसके प्रयोग में नहीं लाइए। रेती को साफ़ करने के लिए तार के ब्रश का प्रयोग करें और ब्रश को हमेशा जो है उसके दांत यानी तीथ की दिशा में चलाइए। इसे जो है जंग जंग से बचा कर रखिए। ग्रीस और तेल को साफ रखने के लिए गंधक के तेजाब से धोइए। स्टैंडर्ड वायर गेज क्या है, इसके जो है जंग से बचाकर इसे रखें, इसे टूल बॉक्स में ना फेंकें, इस पर चोट नहीं मारे और इसकी दक्षता खराब हो जाएगी चोट मारिएगा तो। ट्राई स्क्वायर या हैमर की तरह इस्तेमाल इसे ना करें, इसे 90 डिग्री पर होना चाहिए, जंग से बचाकर, यानी सभी को जंग से बचा कर रखिए।
नाइफ इस एड्स को अच्छे तरीके से, ये सारे जो पॉइंट दिए गए हैं इससे आप आ, मतलब भली भांति अवगत होंगे और इसमें जो भी पूछा जाएगा क्वेश्चन आप आसानी से बता दीजिएगा, कैंची हैमर की तरह इस्तेमाल ना करें। वही बात, एक ही बात को बार बार रिपीट किया गया है। मैलेट में टीन और कॉपर की चादर पर इसका प्रयोग करना है, किलो को ठोकने के में नहीं करना चाहिए। देखिए लकड़ी के हथौड़े से आप कील ठोकिएगा तो वो लकड़ी के हथौड़े में किलवा घुस जाएगा, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट है, रंदा और ये सब लोहे पर प्रयोग ना करें, माइक्रोमीटर, ये सारे जो है आपके पॉइंट है जो कि आपको समझने चाहिए। ये सब एक बार समझ जाइएगा, एक बार इसे अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, तब आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। अब कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिए कॉम्बिनेशन प्लायर किस काम में आता है, तो यह तारों को काटने व ट्विस्ट करने में इसका काम में आता है। दूसरा, मैलेट किस धातु का बना हो रहा हुआ रहता है, यह क्या काम करता है, तो मैलेट किसी धातु का नहीं, यह लकड़ी का बना हुआ रहता है या रबर का बना हुआ रहता है या नायलॉन का बना हुआ रहता है। यह टीन कॉपर की चादरें को बाइंडिंग करने में प्रयोग में लाया जाता है। लोहे काटते समय क्या सावधानी रखनी चाहिए, तो हेक्सा को सीधा चलाइए और थोड़ा पा, थोड़ा पानी डालते रहिए या कूलेंट डालते रहिए। फॉर्मल चीजल किस काम में आता है, तो यह लकड़ी के बोर्ड्स बैटन में ग्रुप्स काटने में काम में आती है। वायर गेज में यह काम में आती है। यह तारों का साइज मापने में, वायर गेज में किस काम में आती है, तो यह तारों का साइज मापने में काम में आती है। स्टील रूल किस धातु का बना हुआ रहता है, तो यह स्टेनलेस स्टील या कार्बन स्टील का बना हुआ होता है, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछता है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जब सब है यहाँ पे। ट्राई स्कोर का प्रयोग किस काम में किया जाता है, तो ट्राई स्कोर यह जॉब को समकोण चयन करने, उसको समकोण पर सेट करने के लिए काम में लिया जाता है। पंच का साइज किस प्रकार लिया जाता है, तो इसकी लंबाई और व्यास से इसका साइज लिया जाता है। पंच किस धातु का बना रहता है, तो हाई कार्बन स्टील का बना हुआ रहता है। सेंटर पंच का एंगल कितना होता है, तो 90 डिग्री होता है। वाइज कितने प्रकार के होते हैं, तो सात प्रकार के होते हैं। Pipe vise, bench vise, machine vise, pin vise, long vise, hand vise और कारपेंटर वाइज। पाइप वाइज कहाँ प्रयोग किए जाते हैं, तो किसी भी गोलाकार जॉब या पाइप को पकड़ने के लिए पाइप वाइज का प्रयोग करते हैं। वाइज का साइज क्या कहाँ से लिया जाता है, तो जॉब प्लेट से इसकी साइज ली जाती है। रेतु रेती किस धातु की बनी रहती है, तो हाई कार्बन स्टील की जो रेती बनी होती है। रेती को किस चीज़ से साफ करना चाहिए, तो रेती को फाइल कार्ड या नरम धातु के नुकीले तार के ब्रश से साफ करना चाहिए, ठीक है। हेक्सा ब्लेड किस धातु का बना हुआ रहता है, तो यह भी हाई कार्बन स्टील या हार्ड कार्बन स्टील का बनाया जाता है। ब्लेड क्यों टूटता है, ब्लेड टूटने के कुछ कारण हैं। पहला, ब्लेड ढीला होगा, जॉब ढीला बंधा होगा, ब्लेड अधिक टाइट होगा, ब्लेड पर अधिक दबाव देने से यदि ब्लेड को टेढ़ा काटा जाए, ब्लेड से टेढ़ा काटा जाए तो भी आ, आ, काट सीधा करने की कोशिश में ब्लेड टूट जाता है। छैनी किस धातु का बना हुआ रहता है, तो यह भी क्या हाई कार्बन स्टील का बना हुआ रहता है, कास्ट कार्बन स्टील का बना हुआ रहता है। डाई किस काम में आता है, तो डाई का प्रयोग गोल राउंड या पाइप पर चूड़ियाँ काटने के लिए किया जाता है।
डाई किस धातु की बनी हुई रहती है? तो यह हार्ड कार्बन स्टील की बनी होती है या हाई कार्बन स्टील की। देखिए ये सारे जो है पूरे चैप्टर को पढ़ने का जो निष्कर्ष निकला है वो सारी चीज़ें, ठीक है। माइक्रोमीटर किस काम में आता है? तो माइक्रोमीटर बाहरी व भीतरी भागों को मापने या चेक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। माइक्रोमीटर से न्यूनतम माप कितनी ली जा सकती है? तो मीटर जो जीरो दशमलव जीरो वन से ब्रिटिश प्रणाली में जीरो दशमलव जीरो जीरो वन सेंटीमीटर से, ठीक है। ये मिलीमीटर है मीट्रिक में और ब्रिटिश में सेंटीमीटर में। अब क्रॉस पिन हैमर किस काम में आता है? तो क्रॉस पिन हैमर जो है हॉरिजेंटल चैनल बनाने के लिए किया जाता है, काम में लिया जाता है। चैनल क्या होता है? तो जो आप लोग लोहार को देखते होइएगा वो बार बार चैनल जो बिल्डिंग विल्डिंग करने वाला लोहार होगा, जो गेट उट बनाता होगा, वो चैनल का प्रयोग बार बार करता है, ठीक है। तो वहाँ पर इसका प्रयोग ज़्यादा किया जाता है। आगे स्लेज हैमर किस लिए प्रयोग में लिया जाता है? तो स्लेज हैमर का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है? तो स्लेज हैमर का जो प्रयोग है वो भारी धातु को कूटने पीटने के लिए किया जाता है, लोहार खाने में करते हैं। दीवार में गिट्टी लगने के लिए कौन सी छेनी का प्रयोग कीजिएगा? कोल्ड चीजल, कोल्ड चीजल। और गर्म चीजल का प्रयोग, हॉट चीजल का प्रयोग आप कहाँ कीजिएगा? तो लोहा, गर्म लोहा को काटने के लिए आप हॉट चीजल का प्रयोग कीजिएगा। अब देखिए साइड कटिंग प्लायर का।